Hello everyone, this is Sachin Rana here. Welcome to my new video. ये हमारे पास है SN2 reaction mechanism का वीडियो। पिछले लेक्चर में हम लोगों ने sn1 reaction देख लिया था। इस लेक्चर में हम SN2 पूरे तरीके से देखेंगे, दोनों को मिक्स भी करेंगे। आपको बोला भी था मैंने पिछले लेक्चर में कि दोनों एक ही लेक्चर है, बस दो पार्ट्स में डाला जा रहा है। साथ में आपको Homework भी दिया जाएगा। E1 के बाद आपको एमएससी का Homework दे दिया गया था, अब sn1 sn2 मिला के आपको वो Homework भी आज के अंदर दे दिया जाएगा। ठीक है, स्टार्ट करते हैं फिर। आपको बताया गया है हज़ार बार मेरे द्वारा कि जब भी अपन को किसी भी चीज़ का reaction mechanism की प्रॉपर्टीज डिराइव करनी है, वंस अगेन याद नहीं करना है, डिराइव करना है, तो क्या करना पड़ता है, वो डिब्बा चाहिए। वो डिब्बा क्या होता है, वो होता है आरडीएस। ठीक है, एज सिंपल एज that. तो यहाँ पे भी हमें SN2 reaction mechanism को सबसे ईजीएस्ट लगेगा आपको, ये जितने भी reaction मैकेनिज्म्स हैं पूरी दुनिया में, मतलब हमारे सिलेबस में, उसमें से सबसे ईजीएस्ट जो है वो SN2 ही है। ठीक है, इसमें भी अच्छे questions हैं जो मैं आज आपको कराऊंगा, फ्यूचर एक्सपेक्टेड questions के पॉइंट ऑफ व्यू से भी, तब आपको और फीलिंग आएगी और भी मजा आएगा इसके अंदर। ठीक है, स्टार्ट करें फिर। तो फॉर एग्जांपल मेरे पास एक कार्बन दिया गया है, इसके ऊपर R1 है, कुछ R2 है, R3 है एंड साथ में एक लीविंग ग्रुप है। आज हम लीविंग ग्रुप्स के बारे में और डिटेल में डिस्कस करने वाले हैं। ठीक है, उसमें भी आपको मजा आएगा, लेकिन सिलेबस के पॉइंट ऑफ व्यू से लिमिटेड ही लीविंग ग्रुप्स रहते हैं। ओके, तो हमारे पास एक ये एल्काइल हैलाइड दिया गया है, because officially halo alkanes halo arenes chapter के अंदर आता है। एक्स कोई भी लीविंग ग्रुप हो सकता है। अब क्या हुआ, इसके ऊपर हमने एक न्यूक्लियोफाइल डाला। न्यूक्लियोफाइल क्या होता है, पिछले लेक्चर में मैंने आपको एग्जाम्पल दिया ही था। ठीक है, जैसे आपको पता है ना, फाइल मतलब कि उसको पसंद करने वाला। आपने देखा होगा कुछ ना कुछ, जैसे Instagram बायोस में भी लिखा होता है सेलेनोफाइल, एक वैसा, ठीक है, उस प्रकार की बात है। तो न्यूक्लियोफाइल मतलब क्या, न्यूक्लियस को पसंद करने वाला, फाइल मतलब अट्रैक्टिंग, पसंद। तो अगर मैं एक न्यूक्लियोफाइल लेता हूँ तो न्यूक्लियोफाइल मतलब मैं लेना चाह रहा हूँ Z minus. तो बिल्कुल ध्यान से देखना, लिखना मत, पहले समझ लो, because एक बार डिब्बा बन जाए फिर सब आसान बन जाता है। तो एक Z minus आया, Z minus क्या है, न्यूक्लियोफाइल। अब एक चीज लॉजिकली समझना, X क्या है, X जैसे फॉर एग्जांपल मान लेते हैं Cl, Br, I, OTS, ONS, जो हम देखेंगे आज के लेक्चर में। तो let me से X एक क्लोरीन है, कोई हैलोजन है, तो ये कुछ डेल्टा माइनस रखेगा अपने ऊपर, वेयर एज मेरे भाई जो कार्बन रहेगा उसके ऊपर एक डेल्टा पॉजिटिव चार्ज रहने वाला है, जो सभी को बचपन से पता है। अब आपको समझ आ रहा है कि Z minus क्यों कार्बन के ऊपर हमला करने वाला है, because carbon के ऊपर एक इलेक्ट्रॉन डेफिशिएंसी प्रेजेंट हो रही है। तो होगा क्या, Z minus इस कार्बन के ऊपर हमला करेगा। अब हमला करने के भी दो तरीके हैं कि या तो वो इसके वेकेंट ऑर्बिटल पे सामने से हमला करे, अच्छा, वेकेंट ऑर्बिटल पे हमला क्यों हो रहा है, समझ आ रहा है ना? बिकॉज कार्बन की तो ऑलरेडी वैलेंसी फुलफिल्ड है, चार बॉन्ड्स बने हुए हैं, तो हम बॉन्डिंग ऑर्बिटल के ऊपर हमला नहीं कर सकते हैं, हमें एंटी बॉन्डिंग के ऊपर ही करना पड़ेगा। That is the sigma vacant anti bonding molecular orbital. तो या तो सामने से हमला हो या तो हमारे पास इधर पीछे से हमला हो। ये सभी को क्लियर है ना? दो ही तो ऑप्शन थे और कोई ऑप्शन थोड़ी, या तो सामने या तो पीछे। तो अगर मैं सामने से हमला करवाता हूं, अगर हम सोचते हैं तो दिक्कत क्या है, पहले दिक्कत समझ लेते हैं। इसने हमला किया तो मेरे भाई लीविंग ग्रुप भी तो यहीं से निकल रहा है ना, मतलब ये भी माइनस है, ये भी माइनस है, तो क्या हो जाएगा, रिपल्शन हो जाएगा। F is equal to K Q one Q two upon R square, याद करिए। और जैसे फोर्स आ गई वहां पे पोटेंशियल एनर्जी आ जाएगी, तो हेंस वो सिस्टम अनस्टेबल बन के आ जाएगा, एज सिंपल एज दैट। तो हमला करने की प्रोबेबिलिटी सबसे ज्यादा कहां पे रहेगी कि अगर ये Z माइनस हमारे पास पीछे से आके हमला करे। अब समझ आ रहा है कि क्यों सामने से, पहले इसको ऐसे लिख के काट देते हैं, सामने से हमला क्यों नहीं हो रहा है, बिकॉज वहां पे एक रीजन है crowding, crowding due to X बोलना चाह रहा हूं मैं, साथ में जो और सिंपलर रीजन है that is minus minus repulsion. इसलिए मेरे भाई जो Z माइनस आएगा वो इधर पीछे से हमला कर देगा, इधर से। अब समझ आ रहा है ना कि पीछे से हमला क्यों हो रहा है। अब जैसे इसने हमला किया तो क्या हो रहा है वो समझने की कोशिश करते हैं, ठीक है। हमला हुआ, X निकल गया, समझ आ रहा है ना, X निकल गया, तो जो हमारे पास प्रोडक्ट बन के आ जाएगा वो क्या बनेगा, C। Z कहां पे लगा होगा, Z ने पीछे से हमला किया तो वो इधर लगा होगा, एंड साथ में बाकी सब जो है उनको लिख लेते हैं, that is R one, R two and R three. अब इस सिंपल से reaction को हम लोग बोलते हैं SN2 reaction mechanism. लेकिन ये तो आपने सिंपल सा रिएक्टेंट और प्रोडक्ट देखा, अभी mechanism पूरा नहीं हुआ, बिकॉज कुछ तो बनना चाहिए, कार्बोकैटायन, कार्बन आयन या रेडिकल, कार्बीन, नाइट्रीन, या अगर इंटरमीडिएट ना बने तो ट्रांजिशन स्टेट। तो होता क्या है वो अब हम समझने की कोशिश करेंगे। तो जब Z ने इस कार्बन के वेकेंट ऑर्बिटल के ऊपर हमला किया, करवाते हैं, तो क्या हो रहा होगा, Z यहां पे लग रहा होगा, जुड़ रहा होगा, वेयर एज उसी फेज में X निकल रहा होगा। ठीक है, इसको बिल्कुल ध्यान से समझना है, इसमें बहुत सारे मिसकंसेप्शंस भी इस वाले पार्ट में एंड गलतियां भी होती हैं, एंड एक एक्सपेक्टेड भी बताऊंगा क्वेश्चन यहाँ से जो आ सकता है। समझ आ रहा है क्यों हो रहा है ऐसा? बिकॉज सोचो ना, हुआ क्या यहाँ पे, फाइनल जो हमारे पास प्रोडक्ट बन रहा है उस फाइनल प्रोडक्ट में Z लगा और X निकल गया, तो क्या बीच में ऐसा फेज नहीं हो रहा होगा जहां पे Z लग भी रहा होगा और X निकल भी रहा होगा? अब थोड़ा बहुत फील आ रहा है कि क्या होने वाला है। बाकी सब जो हमारे पास R1, R2, R3 है उनको लिख लेते हैं, R1, R2 and R3। वो क्या रहा है, ये वाला बॉन्ड जो है वो ब्रेक कर रहा है, bond breaks, sorry bond forms, ये बन रहा है। वेयर एज ये वाला जो CX bond है वो ब्रेक कर रहा है। एंड मेरे भाई जब भी bond breaks, bond forms, bond breaks, bond forms simultaneous हो तो उसको क्या बोलते हैं, कंसर्टेड mechanism. मतलब ये जो चीज बन के आ रही है इसको हम क्या बोल देंगे, एक ट्रांजिशन स्टेट। समझ आ रहा है? तो मेरे भाई यहां पे आपके पास एक ट्रांजिशन स्टेट बनने वाला है, कोई इंटरमीडिएट नहीं बनेगा, एक नॉर्मल सा ट्रांजिशन स्टेट बन के आ जाएगा। ये सिंबल होता है ट्रांजिशन स्टेट का और कुछ भी नहीं। कुछ लोग इसमें क्रॉस एंड जीरो खेलने ना लग पड़े। अब मुझे एक चीज बताइए, अभी भी और अभी चीजें खत्म नहीं होती, बिल्कुल ध्यान से देखना। तो जो हमारे पास Z है उसके ऊपर कौन सा चार्ज है, डेल्टा माइनस। जो हमारे पास कार्बन है उसके ऊपर क्या है, डेल्टा प्लस। X के ऊपर क्या है, डेल्टा माइनस। तो please understand, transition state net में न्यूट्रल नहीं होता है। हमें फीलिंग आता है कि बॉन्ड ब्रेक बॉन्ड फॉर्म हो रहा है तो न्यूट्रल बनेगा, because पहले भी सभी ट्रांजिशन स्टेट जो अभी तक हमने देखी वो न्यूट्रल बन रही थी। लेकिन यहाँ पे आप देख सकते हो नेट चार्ज एक नेगेटिव है। आ रहा समझ या नहीं आ रहा है? नेट चार्ज एक नेगेटिव है, इसलिए यहाँ पे ये एक नेगेटिवली चार्ज ट्रांजिशन स्टेट बन के आ रही है। ठीक है, समझ आ गया सभी को क्या चल रहा है? अभी इसको प्रॉपरली हम सब लिखेंगे एक जगह थ्योरी में, पहले समझ तो लो कि डिराइव कैसे होता है, हो क्या रहा है। अब मुझे एक चीज और सोच के बताओ, ठीक है? वैसे आपको मैंने बता के रखा हजार बार, आर आर के एम थ्योरी याद है ना? वैसे मैंने आपको नाम नहीं बताया आर आर के एम, लेकिन ये तो समझाया है कि जो नंबर ऑफ ट्रांजिशन स्टेट्स होती हैं वो इंटरमीडिएट्स प्लस वन क्यों होती हैं, याद आ रहा है नहीं आ रहा है? तो एक ट्रांजिशन स्टेट है, तो इंटरमीडिएट कितने हो जाएंगे, जीरो हो जाएंगे। ठीक है, तो यहाँ पे कोई इंटरमीडिएट तक नहीं बन रहा है। और कितना आसान टॉपिक चाहिए, ठीक है, कोई रीअरेंजमेंट नहीं है, कोई कुछ नहीं है, आराम से हमला हो रहा है, आराम से वो निकल रहा है, एज सिंपल एज that. अब एक और चीज अगर हम ध्यान से देखें यहाँ पे, तो और क्या-क्या हम देख सकते हैं कि हमारे पास एक सिंगल स्टेप reaction है, नंबर वन।
सिंगल स्टेप है ना, हमला हुआ निकल गया, हमला हुआ निकल गया, बिकॉज साइमल्टेनियसली हो रहा है। जो अभी तक हमने e1 देखा, sn1 देखा, वहां पे साइमल्टेनियसली नहीं हो रहा था, बाद में आके जुड़ रहा था, पहले कुछ इंटरमीडिएट बन रहा था, यहाँ पे इंटरमीडिएट ही नहीं है, इंटरमीडिएट ही नहीं है, इसलिए सिंगल स्टेप में वो लगा और निकल रहा है, मतलब ये। तो कौन सा वाला पार्ट हमारे पास आरडीएस होना चाहिए? क्या ये वाला पार्ट आरडीएस होगा या ये वाला पार्ट आरडीएस होगा? वंस अगेन आरडीएस होगा वो हमारे पास हो जाएगा जो फर्स्ट वाला पार्ट है, ये वाला। समझ आ रहा है क्यों? बिकॉज हमारे पास प्रैक्टिकली कोई इंटरमीडिएट नहीं बन रहा है, लेकिन ट्रांजिशन स्टेट तो बन रहा है, तो थ्योरेटिकली हम वैसे समझ रहे हैं, लेकिन आपको हजार बार बताया गया है कि जो आरडीएस है that is always experimentally determined, always experimentally determined. तो फिर हमारे पास ये वाला स्टेप आरडीएस बन के आ जाता है, ठीक है। वेरी सिंपल, वेरी लॉजिकल, कुछ भी हाईफाई चीज नहीं है। तो आरडीएस आ गया। अब इसके बाद क्या होता है, डिब्बा। तो अपन लोग हमारा डिब्बा मार्क कर लेते हैं। तो इसमें डिब्बा क्या बन जाएगा, देखिए ये वाला पार्ट, ये वाला जो पार्ट है वो हमारे पास बॉक्स के अंदर आ जाएगा। एंड जैसे हमारे पास ये बॉक्स के अंदर आ गया, सारी प्रॉपर्टीज हम इसी से डिराइव करने वाले हैं, ठीक है। तो लिख लीजिए भाई पॉज करके, लिख लीजिए भाई पॉज करके, फिर हेडिंग डालिए थ्योरी, हेडिंग डाल लीजिए थ्योरी, Advanced के पीवाईक्यूज भी करेंगे आज हम। हेडिंग डाल लीजिए theory, theory number one point add करिए, नंबर वन पॉइंट ऐड करिए इसके अंदर। It is a, it is a single step mechanism. समझ आ गया ना? It is a single step mechanism, single step mechanism. Second point लिखिए, no rearrangement is possible, no rearrangement is possible. समझ आ रहा है क्यों? बिकॉज कोई कार्बोकैटायन नहीं बन रहा है ना। लिखिए तो no rearrangement is possible because no carbocation is formed, no carbocation is formed, ठीक है। थर्ड पॉइंट लिखिए। वैसे एक बार मैं आपको ये दिखा भी देता हूँ, ठीक है, बिकॉज कुछ लोगों को डाउट आ सकता है कि पीछे से हमला किया हो, अगर सामने से हमला होता तो क्या होता, वो भी एक बार दिखा देख लीजिए भाई, एक बार स्क्रीन के ऊपर फोकस कर लीजिए, बिकॉज ताकि डाउट ना रहे, ठीक है, बिकॉज वही मिशन। ओके, तो फॉर एग्जांपल ये हमारे पास मॉलिक्यूल है, अगर सामने से हमला होता, हमें लॉजिकली तो समझ आ ही गया कि क्यों नहीं हो रहा है, लेकिन अगर मैं आपको ट्रांजिशन स्टेट भी बना के दिखा दूं, जैसे यहाँ पे बनाई है, तो अगर मैं इस वाले की भी ट्रांजिशन स्टेट बनाऊं जब सामने से हमला हो रहा है, तो ध्यान से देखना, जेड ने हमला किया सामने से एंड एक्स भी यहीं से निकल रहा होगा। आ रहा है समझ नहीं आ रहा है? माइनस माइनस, अब आपको दिख ही रहा होगा कि ये जो ट्रांजिशन स्टेट हमारे पास अगर हम बनाते तो यहाँ पे भयंकर रिपल्शन हो रही है। तो सिंस ये वाली रिपल्शन हो रही है इसलिए ये वाली ट्रांजिशन स्टेट हम लोग नहीं बनाना चाहेंगे। समझ आ गया? तो ये रीजन होता है कि क्यों सामने से हमला नहीं होता, पीछे से हमला होता है। ओके, तो थर्ड पॉइंट लिखिए इसके अंदर। Third point, the transition state, interesting point है, the transition state is a pentavalent carbon atom. The transition state is a pentavalent carbon atom. आपको समझ आ रहा है पेंटावेलेंट क्यों है? बिकॉज अगर आप ध्यान से देखो तो कार्बन के पांच बॉन्ड्स बने हैं, तो इसकी हाइब्रिडाइजेशन क्या हो जाएगी? sp5। अगर आप ये सोच रहे हो तो गलत है, कुछ लोगों ने यूट्यूब पे इसको sp5 भी बता के रखा है, जो पॉसिबल ही नहीं है। कैरेक्टर और हाइब्रिडाइजेशन में एक अंतर होता है, ठीक है। वंस अगेन, कैरेक्टर और हाइब्रिडाइजेशन में अंतर होता है organic इनऑर्गेनिक मतलब chemistry के पॉइंट ऑफ व्यू से, ठीक है। तो अगर मैं ध्यान से देखूं तो क्या होनी चाहिए इसकी हाइब्रिडाइजेशन? sp3, वो भी गलत है अगर आप ये सोच रहे हो। अच्छा, पहले अगर आप ये सोच रहे हो कि पेंटावेलेंट कैसे बन रहा है, तो अगर आपको याद हो कि आपने एक चीज़ पढ़ी होगी इनऑर्गेनिक में, three centre two electron bond, ठीक है, क्विक रिवीजन। यहाँ पे दो इलेक्ट्रॉन्स हैं जो तीन सेंटर्स के बीच में ऑसिलेट कर रहे हैं, तो ये हमारे पास एक three centre two electron bond है। इंटरेस्टिंग। लेकिन ये जो बॉन्ड्स हैं वो प्रॉपर बॉन्ड्स नहीं है ना, डॉटेड डॉटेड बॉन्ड्स हैं। प्रॉपर बॉन्ड्स मतलब जैसे ये प्रॉपर बॉन्ड्स है, ये प्रॉपर बॉन्ड्स है, ये बीच में ट्रांजिशन करते हुए बन रहा है, ठीक है, बीच में बन रहा है, ना ही रिएक्टेंट है ना ही प्रोडक्ट है, तो ये प्रॉपर बॉन्ड्स नहीं है, डॉटेड बॉन्ड्स हैं। तो यहाँ पे अगर आप ध्यान से समझो तो प्रॉपर बॉन्ड्स कितने हैं? ये सिग्मा, ये सिग्मा जो हम स्टेरिक नंबर में लेते हैं, एंड ये सिग्मा। तो हमारे पास तीन सिग्मा बॉन्ड्स प्रेजेंट हो रहे हैं। तो transition state is not sp5, sp3 या sp4, जो भी आप बोलना चाहो, it is actually sp2। Very simple, the transition state is sp2 hybridized, sp2 hybridized. Very interesting because pentavalent carbon atom बन रहा है, ठीक है। फोर्थ पॉइंट लिखिए, fourth point, one of the most interesting points, the transition state has an anionic character. ये भी आपको दिखा दिया है क्यों, बिकॉज दो नेगेटिव चार्जेस प्लस एक पॉजिटिव चार्ज, तो the transition state has an anionic character, anionic character.
तो मुझे बताइए, अगर मेरे पास कोई भी एक अनायन है, अनायन कैसे स्टेबलाइज होता है, उसको दे के या उससे लेके? ऑब्वियसली बात है उसे लेना पड़ेगा because वो ऑलरेडी इलेक्ट्रॉन रिच है, रिपल्शन कम करनी है ना। तो it is stabilized by, it is stabilized by electron withdrawing groups. आ रहा है समझ नहीं आ रहा है? तो it is stabilized by electron withdrawing groups, ठीक है। तो अभी तक ये हमारे पास एक इंटरेस्टिंग इंपॉर्टेंट पॉइंट बन के आ रहा है। अच्छा, नेक्स्ट पॉइंट के ऊपर चलें फिर। फिफ्थ पॉइंट, हमेशा हम रेट इक्वेशन लिखना चाहते हैं। अब इसमें हम अगर आए इस mechanism के ऊपर तो रेट इक्वेशन कैसे लिखेंगे? वन सेकेंड, प्रोडक्ट्स रिएक्टेंट से हमें मतलब रहता है जेई के टाइम पे। तो यहाँ पे आपके पास रिएक्टेंट में क्या क्या है, एक न्यूक्लियोफाइल भी है और एक एल्काइल हलाइड भी है या एक organic कंपाउंड भी है, समझ आ रहा है? तो टू आने वाला है, पावर वन पावर वन। तो इसका जो रेट इक्वेशन बन के आ जाएगा दैट इज इक्वल टू, लिख लीजिए रेट इज इक्वल टू, चलो इज इक्वल टू या डायरेक्टली प्रोपोर्शनल कुछ भी लिखो, is equal to K alkyl halide की पावर वन। अब मैं रिएक्टेंट की पावर वन नहीं लिखना चाह रहा हूं बिकॉज अब Z माइनस भी एक प्रेजेंट है, ठीक है, एंड न्यूक्लियोफाइल की पावर वन। आ रहा है समझ नहीं आ रहा? कितना सिंपल है सब। अब ये सब तो बिल्कुल आपको क्या बोलते हैं वॉक इन द पार्क लगना चाहिए। ओके, तो इसका ऑर्डर कितना बन रहा है आप देख सकते हो, पावर वन पावर वन, जो net order of the reaction बन के आ जाएगा वो बन के आ जाएगा टू, ठीक है। लिख लीजिए भाई इस पूरे पेज को पॉज करके, लिख लीजिए पूरे पेज को पॉज करके। नेक्स्ट सिक्स्थ पॉइंट पे आइए। Sixth point, it is a concerted mechanism. It is a concerted mechanism. Concerted mechanism का मतलब क्या होता था? बॉन्ड टूट रहा है, बन रहा है साइमल्टेनियसली, याद आ रहा है ना? तो इट मींस, मैं लिख देता हूँ एक बार, B B B F B F S. वैसे अब तो ये आपके खून में मिला होना चाहिए ये चीज़, इतनी बार हो चुका है। ओके, सेवेंथ पॉइंट आते हैं। चलो वन सेकेंड, वही चीज़ है। क्या आपके हिसाब से SN2 के टाइम पे beta hydrogen isotopic effect तो होना चाहिए या नहीं होना चाहिए? तो वन सेकेंड, अगर हमें डिराइव करना है तो कहाँ जाना पड़ेगा? इस डिब्बे पे आना पड़ेगा और देखते हैं कि होना चाहिए नहीं होना चाहिए। तो ये कार्बन क्या हो जाएगा? अल्फा कार्बन। ये वाला जो कार्बन इधर होगा वो होगा बीटा कार्बन। तो लेट मी से मैंने यहाँ पे कुछ मिथाइल ले लिया अभी हमारे एग्जाम्पल के लिए।
बीटा कार्बन। बीटा कार्बन पे जो हाइड्रोजन्स प्रेजेंट हैं, अगर उसमें मैं वेरिएशन करता हूं, मतलब एक बार हाइड्रोजन ले लिया, एक बार ड्यूटीरियम ले लिया, एक बार ट्रिटियम लिया, तो क्या reaction के ऊपर कोई फर्क पड़ रहा है? क्या आपको दिख रहा है कोई फर्क पड़ रहा है? बिल्कुल नहीं पड़ रहा है ना, because जो अटैक हो रहा है वो सीधा साधा कार्बन के ऊपर अटैक हो रहा है, एक्स निकल रहा है, इतना सा तो reaction है छोटू सा, ठीक है, कोई इंटरैक्शन ही नहीं है, मतलब आरडीएस के टाइम पे टूट नहीं रहा है, इसलिए यहाँ पे कोई भी beta hydrogen isotopic effect show नहीं होगा। आगे ना समझ, सिंपल है। देखो भाई वही बोल रहा हूँ, एक बार आपने एक mechanism को डिराइव कर लिया तो सारे आपके पास अप्रोक्सीमेटली सेम हो जाते हैं, ठीक है। नंबर एट पे चलते हैं, लिखिए SN2 shows Walden inversion. SN2 shows Walden inversion. अच्छा, ये भी सबसे इंपॉर्टेंट पॉइंट है, तो इसको भी हम कर लेते हैं स्टार। ओके, अब समझते हैं इसका मतलब क्या है। वॉल्डन इन्वर्जन बोलने का मतलब कुछ भी नहीं है, मतलब इन्वर्जन हो रहा है। वो तो आपको पहले ही समझ आ रहा है mechanism देख के क्यों हो रहा है, because पीछे से हमला हुआ ना, जब पीछे से हमला होगा तब इन्वर्जन हो रहा होगा। अगर सामने से हमला होता, जैसे तब अगर ये बनता तो यहां से प्रोडक्ट क्या बनता, ध्यान से देखना, C R one R two R three and Z. तो ये क्या है, ये रिटेंशन है ना, समझ आ रहा है ना? रिटेंशन क्यों है? Because अगर आप आओ देखो समझो, C R one R two R three X, तो जहां पे एक्स था that is C R one R two R three, वहीं पे जेड है, मतलब कॉन्फ़िगरेशन में कोई भी चेंज नहीं हो रहा है, इसलिए वो प्रोसेस हो जाता है रिटेंशन। इन्वर्जन क्या होता है? ये जो आपके सामने हुआ इन्वर्जन, नाम से समझ आ रहा है, because पीछे से हमला हुआ, इन्वर्जन मतलब ऑप्टिकल आइसोमेरिज्म के पॉइंट ऑफ व्यू से क्या हो रहा है कि अगर मैं इसको बोलता हूं कि ये आर कॉन्फ़िगरेशन का है, तो ये जो प्रोडक्ट बनना चाहिए वो कौन सा बनना चाहिए? वो बनना चाहिए as simple as that, because chiral centre है। अगर कायरल सेंटर नहीं होता तो फिर आर एस का मतलब ही नहीं है। सिमिलरली अगर रिटेंशन हो रहा होता तो अगर इनिशियली are है तो फाइनली भी वो आर कॉन्फ़िगरेशन का बनना चाहिए था। जैसे एस एन वन में हमने देखा था ना, या एस एन वन में जिस सिंस कार्बोकैटायन बन रहा है तो इक्वल पॉसिबिलिटी थी ऊपर नीचे आगे पीछे, इसलिए वहां पे आपके पास फिफ्टी फिफ्टी मतलब रेसमाइजेशन हो रहा था। वैसे पार्शियल रेसमाइजेशन होता है जो मैं आज आपको बताऊंगा, ठीक है। यहाँ पे आपके पास रिटेंशन नहीं हो रहा है, सिर्फ इन्वर्जन हो रहा है, एंड इन्वर्जन मतलब आर का एस, एस का R, as simple as that from optical isomerism point of view. समझ आ रहा है ना क्यों? Because पीछे से हमला हो रहा है, सामने से हमला हो तो वो भी दिखा दिया मैंने आपको। अब अगर मैं आपसे बोलूं कि आप लोग मुझे ग्राफ बना के दिखाइए एस एन टू का, मतलब कौन सा ग्राफ जो हम सेम बनाते रहते हैं ना, एक होता है पोटेंशियल एनर्जी, एक होता है टाइम, जिसको हम फैंसी लैंग्वेज में बोलते हैं reaction कोऑर्डिनेट्स। तो वो कैसे बनेगा ग्राफ ऑफ SN2? सोचो हमारे पास क्या क्या हो रहा है, एक रिएक्टेंट है, एक प्रोडक्ट है, बीच में एक ही ट्रांजिशन स्टेट है, तो एक ही पीक आएगा, बस यही तो है। तो कुछ रिएक्टेंट है फॉर एग्जांपल, कुछ प्रोडक्ट है फॉर एग्जांपल ये, एंड बीच में जो पीक है वो क्या है, transition. As simple as that, ठीक है। तो लिख लीजिए भाई इसको पॉज करके, आ रहा है समझ या नहीं आ रहा है? बहुत ही सिंपल सी थ्योरी है, बिल्कुल भी कोई हाई लेवल की चीज़ नहीं है ये, ठीक है। फालतू में इसको कुछ कॉम्प्लेक्स करने का मतलब भी नहीं बनता, because है ही नहीं कुछ कॉम्प्लेक्स करने के लिए। अच्छा नंबर टेन वो भी लिखवा देते हैं, सिंस बीटा हाइड्रोजन बता दिया, एलिमेंटल कैसे मिस कर सकते हैं। बताइए क्या यहाँ पे आपके हिसाब से एलिमेंटल इफेक्ट शो होना चाहिए या नहीं होना चाहिए? एलिमेंटल इफेक्ट याद है ना, एक्स को हमने फ्लोरीन क्लोरीन ब्रोमीन आयोडीन लिया, तो क्या फर्क पड़ रहा है या नहीं पड़ेगा? डिब्बे पे आइए, ऐसा अंधाधुंध सोचो मत टिक है या क्रॉस है, डिब्बे से देखो, because हर mechanism में अलग अलग बनता है ये। तो क्या आरडीएस के टाइम पे सी एक्स बॉन्ड टूट रहा है? बिल्कुल टूट रहा है, देख सकते हो टूट रहा है। तो हेंस यहाँ पे आपके पास एलिमेंटल इफेक्ट शो हो जाएगा, एलिमेंटल इफेक्ट शो हो जाएगा। समझ आ गया ना? तो सी आई बॉन्ड जल्दी टूटता है तो वहां पे आपके पास उसका रेट ज़्यादा बन जाएगा। लिख लीजिए भाई, लिख लीजिए भाई पॉज करके। नेक्स्ट नंबर इलेवेंथ पॉइंट, ओके बिल्कुल ध्यान से देखना, अभी लिखना मत, पहले इसको एक बार समझो जो मैं बोलना चाह रहा हूँ इस पेज पे। फॉर एग्जाम्पल ये हमारे पास आर वन है, यहाँ पे अपन के पास are to है, यहाँ पे अपन के पास आर थ्री है, ठीक है। ये मैं ट्रांजिशन स्टेट बनाना चाह रहा हूँ बिकॉज ट्रांजिशन स्टेट से मतलब अपन को उसी से सारी प्रॉपर्टीज डिराइव हो रही हैं। यहाँ पे कुछ एक्स है, यहाँ पे कुछ क्या था जेड है जो हमला कर रहा है। ये मैंने आपके पास एक ट्रांजिशन स्टेट दी है। अच्छा सबसे पहले इस लाइन को क्या बोलते हैं? ये जो लाइन है इसका न्यूक्लियस, इसका न्यूक्लियस, इसका न्यूक्लियस तीनों एक लाइन में है, इसलिए इस लाइन को हम बोलते हैं इंटरन्यूक्लियर एक्सिस। क्या बोलते हैं? इंटरन्यूक्लियर एक्सिस। जो लाइन है डॉटेड डॉटेड डॉटेड, मतलब ये जो प्रैक्टिकली जो एंगल बन रहा है इसकी बात कर रहा हूं मैं। अब एक चीज मुझे सोच के बताओ, ठीक है, एक चीज मुझे सोच के बताओ। फॉर एग्जाम्पल मैंने are to are three अभी नॉर्मल ग्रुप्स लिए, मतलब जो बल्कि नहीं है, मतलब सिंपल सीधे साधे। चलो अब मैं बल्कि ले लेता हूँ, समझ आ रहा है क्या होने वाला है? तो अगर मैं ये बल्कि ग्रुप्स लेता हूं, ये बल्कि है, बल्कि मतलब जैसे एस I R के टाइम पे बताया था आपको, बल्कि मतलब स्पेस कंज्यूमिंग ग्रुप। तो अगर मैं ये स्पेस कंज्यूमिंग ग्रुप ले रहा हूं तो समझ आ रहा है इन दोनों ग्रुप्स के बीच में रिपल्शन होगा, दोनों ग्रुप्स के बीच में रिपल्शन होगा। और जब रिपल्शन हो रहा होगा तो जो एंगल इनिशियली, कौन सा एंगल, जेड सी एक्स वाला एंगल, वो एंगल अगर मैं बल्कि ग्रुप्स लेता हूं, क्या आपको समझ आ रहा है, तो वो 180 डिग्री नहीं बनेगा अगर मैं बल्कि ग्रुप्स ले रहा हूं, बिकॉज दोनों के बीच में रिपल्शन होगा जिससे वो एंगल कम हो जाएगा, समझ रहे ना, एंगल कम हो जाएगा। लेकिन अगर मैं बल्कि ग्रुप्स नहीं लेता हूं, अच्छा बल्कि ग्रुप्स लेने से क्या हो रहा है समझ आ गया। अगर मैं बल्कि ग्रुप्स नहीं लेता हूं, मतलब लीस्ट रिपल्शन पे अगर मैं ऑपरेट करूं, जैसे फॉर एग्जांपल हाइड्रोजन हाइड्रोजन प्रकार से, तो वहां पे ये एंगल कितना होगा, वो एंगल हो जाएगा 180 डिग्री। तो क्या ये परफेक्ट एंगल नहीं है? बिकॉज लीस्ट रिपल्शन से ये एंगल रहेगा तो दोनों माइनस के बीच में सबसे कम रिपल्शन होगा ना, वही तो हमें चाहिए। अगर दोनों माइनस पास पास में आ जाए बल्कि ग्रुप्स लेने से, तो वहां पे दिक्कत वाली बात हो जाएगी। ये अगर दोनों छोटे छोटे ग्रुप्स रहते हैं तो एंगल 180 रहेगा, 180 रहेगा तो दोनों माइनस के बीच में रिपल्शन नहीं होगा, एंड रिपल्शन नहीं हुआ तो वो कंपाउंड स्टेबलाइज हो जाएगा। आप समझ आ रहा है? तो बल्कीनेस का भी यहाँ पे रोल होने वाला है। तो जब हम बल्कि ग्रुप्स लेते हैं तब ये डिस्टॉर्टेड टेट्राहेड्रल बन जाता है, डिस्टॉर्टेड टेट्राहेड्रल बन जाता है, जिसके कारण दोनों माइनस पास में आने लग पड़ते हैं, हेंस हमारे पास स्टेबिलिटी घट जाती है बिकॉज रिपल्शन बढ़ जाती है। ठीक है, बहुत ही सिंपल चीज़ है। अभी आपको लग रहा होगा बहुत ही कॉम्प्लिकेटेड है, जैसे एक क्वेश्चन कराऊंगा अगला ही क्वेश्चन, पहले क्वेश्चन हमारा वही है, इसी के ऊपर सब क्लियर हो जाएगा आपको। पहले लिख लीजिए इसको एक बार, बस एक बार नोट्स में ऐड कर लीजिए, फिर हम questions के ऊपर, फिर एक आखिरी थ्योरेटिकल पॉइंट, फिर हम questions के ऊपर चलते हैं। Advanced का क्वेश्चन भी अभी करवा दूंगा मैं आपको, बिल्कुल सिंपल सा आसान सा लल्लू सा क्वेश्चन था वो। ठीक है, चलें अब देखिए इसका एप्लीकेशन क्या है वो समझते हैं, वो समझते हैं। स्क्रीन के ऊपर देखना बिकॉज इससे आपका एप्लीकेशन क्लियर हो जाएगा। जो आखिरी पॉइंट है उसकी बात कर रहा हूँ। फॉर एग्जाम्पल मैंने एक Z माइनस लिया, सबसे छोटे ग्रुप में ले लेता हूं जो हो सकते हैं कि R1, R2, R3 तीनों ही हमने हाइड्रोजन्स ले लिए, ऐसा, sorry hydrogen hydrogen X, SN2 हो रहा है, ऐसा। अगर मैं इस reaction करवाता हूँ, let me से ये हमारे पास कुछ ए है क्वेश्चन, बिकॉज ये भी क्वेश्चन ही है प्रैक्टिकली, जिससे मैं डेरिवेशन करने वाला हूँ थ्योरी की। तो Z माइनस ने हमला किया, पीछे से ये निकल रहा होगा, प्रोडक्ट प्रोडक्ट तो आप बना लोगे, लेकिन हमें मतलब है ट्रांजिशन स्टेट से। तो अगर मैं इसकी ट्रांजिशन स्टेट बनाना चाहूँ तो क्या बनेगा, सी एच एच, यहाँ पे एच, यहाँ Z, यहाँ एक्स। ये तो आप समझ आ रहा होगा ना सभी को कैसे बनाया मैंने। लेट मी से ये हमारे पास ट्रांजिशन स्टेट नंबर one है, ट्रांजिशन स्टेट नंबर one है। तो मुझे बताइए कि यहाँ पे जो एंगल है वो कितना हो रहा होगा, वो प्रॉपर 180 हो रहा होगा। समझ आ रहा है ना क्यों प्रॉपर 180 होगा? बिकॉज इससे छोटे ग्रुप्स पॉसिबल ही नहीं है लेना, हाइड्रोजन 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 के से छोटा ग्रुप लेना ही पॉसिबल नहीं है। तो परफेक्ट 180 डिग्री बन रहा होगा। दिमाग में घुस रहा है ना मैं क्या बोल रहा हूं। अब फॉर एग्जांपल मैं एक और क्वेश्चन लेता हूं, ठीक है, पहले इसको लिख लेना एक बार। मैंने एक और क्वेश्चन लिया, let me say number B, that is Z minus plus C, and मैंने एक मिथाइल डालना अब स्टार्ट कर दिया, फॉर एग्जाम्पल कुछ ऐसा। तो लिखना मत, पहले समझ लो मैं क्या समझा रहा हूँ। है बहुत सिंपल लेकिन बहुत डीप चीज़ है ये, जिससे एक डेरिवेशन, इस, यही समरी रहेगी पूरी थ्योरी की जो है। तो वन सेकेंड, Z माइनस ने हमला किया, X निकलना चाहेगा, निकाल लोगे, प्रोडक्ट बना लोगे। अब बात करते हैं ट्रांजिशन स्टेट की। तो ट्रांजिशन स्टेट क्या बन रहा होगा, ये बन रहा होगा या नहीं बन रहा होगा? ऐसा X निकल रहा है, Z लग रहा है, तो लेट मी से ये हमारे लिए ट्रांजिशन स्टेट नंबर टू है। अब बोलोगे ठीक है, ये सब तो मुझे समझ समझ आ रहा है ना सभी को क्या है। ये ट्रांजिशन स्टेट नंबर one है, प्रॉपर 180 बन रहा है, ये ट्रांजिशन स्टेट नंबर टू है। क्या ये एंगल अब 180 होना चाहिए या नहीं होना चाहिए? नहीं होना चाहिए। 180 से थोड़ा सा ये कम रहने वाला है, ये हमें समझ आ रहा है। अच्छा, अब आप समझ ही रहे हो कि अगला क्वेश्चन क्या होने वाला है कि मैं दो मिथाइल लूंगा तो मैं डायरेक्टली ट्रांजिशन स्टेट ही बना देता हूं। तो जब अगर मैं दो मिथाइल लेता हूं तो जो ट्रांजिशन स्टेट बनेगी वो ये बन जाएगी। वंस अगेन, क्या यहाँ पे एंगल हमारे पास 180 होगा या नहीं होगा? बिल्कुल नहीं होगा। समझ आ रहा है? नहीं होगा, मैं मार्क भी नहीं कर रहा हूँ। एंड नंबर डी, आप एक्सपेक्ट जो कर रहे हो वही होने वाला है, कॉपी पेस्ट ही कर लेते हैं इसको। तो नंबर डी में क्या हो जाएगा, हमने सबके सब ग्रुप्स को मिथाइल ले लिया, तो जो वहां पे ट्रांजिशन स्टेट बनेगी वो हमारे पास ये बन जाएगी।
Very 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 clear. तो अब आपको दिख रहा होगा कि सबसे कम एंगल कहां पे होने वाला है, यहां पे होने वाला है ना, बिकॉज यहां पे आपके पास मैक्सिमम रिपल्शन हो रहा है। आ रहा है समझ या नहीं आ रहा है? तो यहाँ पे जो इंटरन्यूक्लियर एक्सिस का एंगल है वो छोटा हो जाएगा, एंड जैसे वो एंगल छोटा हो जाएगा तो जो दोनों माइनस हमारे पास हैं वो पास पास आने लग पड़ेंगे ना, और जैसे वो पास पास आने लग पड़ेंगे अनस्टेबिलिटी बढ़ जाएगी उस कंपाउंड की, बिकॉज पोटेंशियल एनर्जी बढ़ रही है ड्यू टू माइनस माइनस के पास आने से। तो प्रैक्टिकली जो नंबर डी है वो हमारे पास मैक्सिमम क्राउडेड है आउट ऑफ द फोर केसेस जो मैंने लिए हैं। प्लीज लेट मी नो सभी को समझ आ रहा है, ठीक है, समझ आना चाहिए ये क्या हो रहा है। अब अगर मैं बात करता हूं रेट ऑफ द reaction की, मतलब रेट ऑफ SN2, तो वो क्या हो जाएगा, ए बी सी डी में से वो हो जाएगा A B C D, सिंपल। अब अगर हम थ्योरी के ऊपर वापस आए, थ्योरी के ऊपर जो पूरी की पूरी थ्योरी आपको बताई गई है, वहां पे हमारे पास दो इंपॉर्टेंट पॉइंट्स हैं। एक पॉइंट क्या है, दैट इज अनायनिक कैरेक्टर, नेगेटिव चार्ज नेट में, एंड एक हमारे पास है इन्वर्जन, वो तो ठीक है। एक और जो हमारे पास मैंने लास्ट में बताया दैट इज क्राउडिंग। तो जो SN2 है वो प्रैक्टिकली दो फैक्टर्स के ऊपर डिपेंड कर रहा है, समझ आ रहा है? एक फैक्टर तो मैंने अभी आपको बता दिया इन चार एग्जाम्पल के द्वारा, दैट इज क्राउडिंग। इसको आप दो तरीके से समझ सकते हो। तरीका नंबर वन, इंटरन्यूक्लियर एक्सिस 180। तरीका नंबर टू, लॉजिक नंबर टू क्या है, सोचो भाई सोचो, सोचना सीखो, ठीक है, तभी आईआईटी में जाके भी फोड़ोगे। ओके, समझो इसको। लॉजिक नंबर टू क्या है कि Z माइनस आना चाह रहा है ना, ये भी तो लॉजिक है, Z माइनस आना चाह रहा है, एक न्यूक्लियोफाइल है वो घुसना चाह रहा है कंपाउंड में, तो उस Z माइनस ले कंपाउंड में घुसना कब आसान हो जाएगा, जब वहां पे क्राउडिंग कम रहेगी ना। तो जो एक रोड पूरा खाली है उसमें चलना आसान है, जो रोड पूरा भरा है फॉर एग्जांपल किसी कंसर्ट के टाइम पे, तो वहां पे घुसना आसान है। आगे समझ या नहीं आया? तो यहाँ पे घुसना भी ज़्यादा मुश्किल होगा इस कंपाउंड में, बिकॉज तीनों मिथाइल की पहले से बल्किनेस है, तो Z माइनस आसानी से नहीं घुस पाएगा, लेकिन यहाँ पे आराम से घुस पाएगा। एक क्राउडिंग के मैंने आपको दो लॉजिक समझा दिए। सेकंड जो फैक्टर है जिसके ऊपर डिपेंड करता है दैट इज इलेक्ट्रॉन डेफिशिएंसी। आप बोलोगे क्यों? बिकॉज भी अनायनिक कैरेक्टर है ना, तो अगर वो कंपाउंड अनायनिक कैरेक्टर को रिप्रेजेंट करवा रहा है तो हमें वो इलेक्ट्रॉन डेफिशिएंट करवाना है, रिच करवाना है, डेफिशिएंट करवाना है। तो इन दो फैक्टर्स के ऊपर डिपेंड करता है। अब आप बोलोगे दोनों में से ज़्यादा डोमिनेटिंग कौन सा है? पर्सनली मैं सेकंड वाले को यूज़ करता हूँ ज़्यादातर, because transition state is directly directly an electron rich compound, मतलब एक नेगेटिव चार्ज है। तो अगर हम उसको इलेक्ट्रॉन डेफिशिएंट बना देंगे तो ऑटोमेटिकली स्टेबिलिटी आ जाएगी। एंड लॉजिकली क्राउडिंग बढ़ाने से आप देख भी सकते हो ना कि प्लस आई प्लस आई बढ़ रहे हैं तो वो खुद ही इलेक्ट्रॉन रिच हो रहा है, तो वो पहले ही अनस्टेबल हो जाएगा। तो वैसे भी आप सोच सकते हो। अब देखो एक और चीज, फॉर एग्जाम्पल मैंने इसी में एक नंबर ई क्वेश्चन लिया। अब लिखना मत, अब समझना। फॉर एग्जाम्पल आपको दिया गया है ये, यहाँ पे कुछ भी है, R one, R two, R three, sorry R two, R three, यहाँ पे ये है एस एन टू हो रहा है। ऑब्वियसली एरो के ऊपर देखो एस एन टू नहीं लिखा होगा, ये नहीं लिखा होगा ना। हमें कैसे पता चलता है एस एन वन होगा, एस एन टू होगा या e1 होगा? कुछ रिएजेंट्स होते हैं, आएंगे सभी, ठीक, प्रोटिक सॉल्वेंट्स, एप्रोटिक सॉल्वेंट्स, वो सब का एप्लीकेशन है। अब देखना, Z माइनस ने जब इसके ऊपर हमला किया तो हमारे पास क्या ट्रांजिशन स्टेट बन रही होगी वो हम समझने की कोशिश करते हैं। बिल्कुल ध्यान से देखना, बहुत ही इंटरेस्टिंग सवाल, मतलब इंटरेस्टिंग चीज है ये, वैसे तो थ्योरी की ही ये है एप्लीकेशन। ओके, यहां से x निकल रहा होगा, यहां से z आ रहा होगा, तो ये हमारे पास बन के आ जाएगी ट्रांजिशन स्टेट नंबर फाइव। अब इस ट्रांजिशन स्टेट में खास बात क्या है, देखना ध्यान से, delta minus, delta minus, delta plus, ये ट्रांजिशन स्टेट क्या है? इलेक्ट्रॉन डेफिशिएंट है। आ रहा है समझ या नहीं आ रहा है? मतलब ये जो कार्बन है उसके ऊपर एक इलेक्ट्रॉन विड्रॉइंग ग्रुप प्रेजेंट हो रहा है, एंड जब एक इलेक्ट्रॉन विड्रॉइंग ग्रुप प्रेजेंट हो रहा है, उसने ऐसे करके चूस लिया उससे इलेक्ट्रॉन डेंसिटी, तो वो कार्बन क्या हो जाएगा? इलेक्ट्रॉन डेफिशिएंट हो जाएगा। तो लॉजिकली समझा, अगर वो चीज इलेक्ट्रॉन डेफिशिएंट होगी तो क्या उसके ऊपर एक इलेक्ट्रॉन रिच स्पीशीज आके जल्दी से हमला नहीं करेगी? बिल्कुल करेगी, वही तो हो रहा है। आ रहा है समझ या नहीं आ रहा है? इसलिए यहाँ पे आपके पास एक इलेक्ट्रॉन डेफिशिएंट कार्बन के ऊपर हमला हुआ, एंड नेट में जो हमारी ट्रांजिशन स्टेट है जो नेगेटिवली चार्ज्ड होती है उसके ऊपर एक ई डब्ल्यू जी प्रेजेंट है, तो वो स्टेबलाइज हो जाएगी, बिकॉज वही तो हमें चाहिए। तो हेंस जो नेट रेट बन के आ जाएगा, net rate of S N two, वो क्या बन जाएगा? वो ये बन जाए। आ गया समझ या नहीं आया कि क्यों एक इलेक्ट्रॉन विड्रॉइंग ग्रुप आने से हमारे पास रेट ऑफ द reaction बढ़ गया? ठीक है, क्यों बढ़ गया, क्यों बढ़ गया? Because at the end of the day anionic character है। ये हो गया ट्रांजिशन स्टेट के पॉइंट ऑफ व्यू से। लॉजिकल क्या है, अगर वो खींचेगा तो कार्बन इलेक्ट्रॉन डेफिशिएंट बनेगा, इलेक्ट्रॉन डेफिशिएंट बन गया तो माइनस जल्दी हमला करेगा, एज सिंपल एज दैट। ठीक है, एज सिंपल एज दैट लिख लीजिए। तो हेंस यहाँ पे जो रेट ऑफ द reaction है वो बढ़ जाता है, rate of the reaction increase, rate of the reaction increases. ठीक है, लिख लीजिए भाई पॉज करके, लिख लीजिए भाई पॉज करके। मैंने आपको थियोरेटिकल पॉइंट भी बहुत लॉजिकल तरीके से सारे डिराइव करवा दिए हैं। ठीक है, अब देखिए नंबर 12, नेक्स्ट पॉइंट, जो हमारे पास रेट ऑफ SN2 था, अभी हम दनादन questions करेंगे, होल्ड करना बस, थ्योरी बहुत इंटरेस्टिंग है। तो वो डिपेंडेंट है आर एक्स की पावर 1, जेड माइनस की पावर 1 पे। तो मैथमेटिकली आपको पता है ना, अगर डायरेक्टली प्रोपोर्शनल है, मैं एक को बढ़ाऊंगा तो नेट रेट बढ़ेगा। तो अगर मैं कंसंट्रेशन ऑफ द न्यूक्लियोफाइल बढ़ाता हूं, न्यूक्लियोफाइल मतलब जेड माइनस, ये इंटरेस्टिंग चीज है, क्यों? बिकॉज अगर आप SN1 में कंसंट्रेशन बढ़ाते हैं न्यूक्लियोफाइल की, जो हमने कल पढ़ा था, तो वहां पे कोई भी फर्क नहीं पड़ेगा, बिकॉज मैथमेटिकली वो इन्वॉल्व ही नहीं है ना। लेकिन अगर मैं यहाँ पे न्यूक्लियोफाइल की कंसंट्रेशन बढ़ाता हूं तो जो रेट ऑफ द reaction है वो भी बढ़ जाएगा, वो भी बढ़ जाएगा। समझ आ रहा है ना क्यों डायरेक्ट रिलेशन है। दूसरी चीज क्या है, आर एक्स से बढ़ाओगे तो, तो बढ़ेगा, वो नहीं लिखवा रहा हूं मैं। अगर मैं न्यूक्लियोफिलिसिटी भी बढ़ा दूं न्यूक्लियोफाइल की, तो समझ आ रहा है, तो भी हमारे पास रेट ऑफ द reaction बढ़ जाएगा। आप बोलोगे भाई कैसे? अरे भाई ये सभी तो कर रहे हैं इतने टाइम से हम, ठीक है। Z, because once again think inside the box, जब हम reaction mechanisms पढ़ते हैं, मतलब थ्योरी पढ़ते हैं, जैसे आइए तो ध्यान से देखिए, डिब्बे में आइए, डिब्बे में, डिब्बे में क्या हो रहा है, न्यूक्लियोफाइल हमला कर रहा है या नहीं कर रहा आरडीएस के टाइम पे? कर रहा है। तो जितना जल्दी वो हमला करे तो reaction जल्दी आगे जाएगा नहीं जाएगा? जाएगा ना, बिकॉज आरडीएस में इन्वॉल्व है वो, इक्विलिब्रियम है सिंपल सा। तो जितना जल्दी हमला करेगा उतना ही जल्दी आगे जाएगा, एज सिंपल एज दैट। वही यहाँ पे लिखवाया है कि सिंस न्यूक्लियोफिलिसिटी अगर मैं बढ़ा दूं तो हमारे पास रेट ऑफ द reaction बढ़ जाता है, रेट ऑफ द reaction बढ़ जाता है। आखिरी थियोरेटिकल पॉइंट अभी के लिए, आखिरी थियोरेटिकल पॉइंट नंबर 13। ऑब्वियसली जो बहुत सारे लोग एंड मतलब एक्सपेक्ट भी कर रहे होंगे कि कैसे हमें समझ आएगा SN2 है या क्या है या क्या नहीं है, उसके ऊपर हम आ रहे हैं।
S N one E one, S N one में क्या यूज हो रहा था? एस एन वन की बात करते हैं अभी सिर्फ। एस एन वन में हमारे पास यूज हो रहा था पोलार प्रोटिक सॉल्वेंट। क्यों हो रहा था बताया गया कल के लेक्चर में। अच्छा, एक और चीज, substitution reactions are performed at room temperature, वो कल बता दिया तो आज नहीं लिखवा रहा हूँ, ठीक है। तो जो एस एन टू reaction है वहां पे हम लोग यूज करते हैं एप्रोटिक सॉल्वेंट्स। कैसे बताता हूँ, पहले लिख लो। वहां पे हम लोग यूज करते हैं एप्रोटिक सॉल्वेंट्स। आप बोलोगे पोलर ही क्यों, नॉन पोलर क्यों नहीं, वो भी बताऊंगा। तो एप्रोटिक सॉल्वेंट यहाँ पे यूज होता है। एस एन वन के टाइम पे प्रोटिक यूज हो रहे थे, क्यों हो रहे थे बताया है। एस एन टू के टाइम पे हमें एप्रोटिक यूज करते हैं। अब ये क्यों हो रहा है वो समझते हैं। पहले प्रोटिक सॉरी एप्रोटिक एग्जाम्पल लिख लीजिए। एग्जाम्पल डीएमएसओ, डीएमएफ, मैं पोलर वालों की ही बात कर रहा हूँ सिर्फ। एसीटोन, तो पोलर का मतलब पता है ना, पोलर मतलब क्या, पोलैरिटी प्लस माइनस आना चाहिए, न्यूट्रल नहीं होना चाहिए। न्यूट्रल मतलब विदाउट एनी चार्जेस वाला न्यूट्रल। अच्छा, पहले डीएमएसओ क्या होता है, डीएमएसओ का स्ट्रक्चर देख लीजिए। एस ओ डाईमिथाइल लगा दीजिए, डीएमएफ डाईमिथाइल फॉर्मामाइड, ओके साइड में बनाता है फॉर्मामाइड, ठीक है। तो पहले फॉर्मा क्या है, ये फॉर्मिक एसिड याद आ रहा है ना, डाईमिथाइल फॉर्मामाइड, अमाइड मतलब नाइट्रोजन होना, डबल बॉन्ड एन होना। तो ये होता है डीएमएफ, ये होता है डीएमएसओ। एसीटोन तो मेरे हिसाब से पता है ही, फिर भी बना देता हूँ, मतलब प्रोपेनोन, द स्मॉलेस्ट कीटोन, मतलब मिनिमम नंबर ऑफ कार्बन्स वाला कीटोन है, तो मैं सिर्फ कार्बन चेन लूँ तो ये आपके पास, ठीक है। अब बिल्कुल ध्यान से देखना प्लीज, इसको लिखना मत, पहले समझ लो कि क्यों हम एप्रोटिक यूज कर रहे हैं, प्रोटिक क्यों नहीं यूज कर रहे। फॉर एग्जाम्पल मैं एक न्यूक्लियोफाइल लेता हूँ, लेट मी से कोई Z माइनस है, ठीक है, मतलब O H minus, N H two minus, C N minus, N three minus, मतलब कुछ ना कुछ न्यूक्लियोफाइल है। अब अगर मैं एक एप्रोटिक सॉल्वेंट ले रहा हूं, जैसे ये या ये या ये, कोई भी, मैं इसका एग्जांपल लेकर समझा देता हूं। तो यहाँ पे क्या हो रहा होगा, ध्यान से देखना। तो जो नाइट्रोजन की लोन पेयर है वो स्टेबलाइज करेगी किसी प्लस चार्ज को, जैसे H plus B R minus है ना, तो उस तो सोच के जैसे प्लस चार्ज को, लेकिन जो माइनस है उसके लिए तो कोई प्लस चार्ज है ही नहीं ना स्टेबलाइज करने के लिए। आ गया समझ या नहीं आ रहा कि क्या हो रहा है? ठीक है, जैसे एस डबल बॉन्ड ओ में भी सेम चीज हो रही होगी, ये एक प्लस चार्ज को तो जरूर स्टेबलाइज कर देगी, लेकिन जो माइनस चार्ज है It is not stabilized. आप बोलोगे यार हमें तो स्टेबिलिटी बढ़ानी होती है, यहाँ पे तो स्टेबिलिटी मिल ही नहीं रही है माइनस को, हमें स्टेबिलिटी बढ़ानी थोड़ी है, हमें Z माइनस की स्टेबिलिटी बल्कि घटानी है। क्यों? बिकॉज मुझे उससे हमला करवाना है ना। तो हमला कौन करता है जल्दी? अब ये रिएक्टेंट है, सॉरी हाँ, अब ये रिएजेंट है टू बी वेरी एग्जैक्ट, या रिएक्टेंट है। तो अगर ये अनस्टेबल हुआ तो जल्दी रिएक्ट करेगा, या वो अगर स्टेबल हुआ तो जल्दी रिएक्ट करेगा। आगे लॉजिक समझ में आनी। तो सिंस ये स्टेबलाइज नहीं हो रहा है पोलार एप्रोटिक सॉल्वेंट में, इसका मतलब क्या है कि वो जल्दी हमला करेगा, बिकॉज उसकी अब रिएक्टिविटी हमने बढ़ा दी, रिएक्टिविटी हमने बढ़ा दी। तो सिंस हमने उसकी रिएक्टिविटी बढ़ा दी, मतलब क्या बढ़ा दिया हमने, उसकी न्यूक्लियोफिलिसिटी बढ़ा दी। ये तो मतलब होता नहीं कौन जल्दी हमला करे। और जैसे हमने न्यूक्लियोफिलिसिटी बढ़ा दी, क्या बढ़ गया? रेट ऑफ द reaction बढ़ गया। एज सिंपल एज दैट। समझ आ रहा है? इसलिए हम SN2 के टाइम पे पोलार एप्रोटिक सॉल्वेंट लेना चाहते हैं, इसलिए हम SN2 के टाइम पे पोलार एप्रोटिक सॉल्वेंट लेना चाहते हैं। लिख लीजिए भाई पॉज करके, लिख लीजिए भाई पॉज करके, ठीक है। अब questions देखते हैं भाई ढंग से, मेरे हिसाब से तो समझ आ ही गया सभी को क्या हो रहा है। आइए क्वेश्चन नंबर वन आपको दिया गया है, compare the rates of the SN2 reaction A B C and D. Once again आपको इलेक्ट्रॉन डेफिशिएंसी से देखना है या क्राउडिंग से देखना है, आपकी मर्जी है। मैं पर्सनली क्राउडिंग इलेक्ट्रॉन डेफिशिएंसी वाला प्रेफर करता हूँ, बिकॉज वो ट्रांजिशन स्टेट में डायरेक्टली बन रहा होता है। तो देखो जिस कार्बन के ऊपर हमला हो रहा हो उसको पहले मार्क कर लिया करो, मतलब हर हर केस में, चाहे sn1 हो, SN2 हो, e1 हो, E2, सभी के लिए। तो इसके ऊपर हमला हो रहा है, यहाँ पे क्राउडिंग सबसे ज़्यादा है तो इसका रेट सबसे कम हो जाएगा। दूसरा फंडा, इलेक्ट्रॉन रिचनेस, इलेक्ट्रॉन डेफिशिएंसी से भी आप इसको देख सकते हो। एंड बल्कि ये एग्जांपल लेके मैंने आपको सॉल्व भी करवाया है, ठीक है। नेक्स्ट आगे चलते हैं नंबर जी के ऊपर। फॉर एग्जांपल आपको दिया गया है चार मॉलिक्यूल्स, हमसे बोला गया है compare the rate of the SN2 reaction. तो क्या हो जाएगा यहाँ पे? <clears throat> अगर मैं ध्यान से देखूं, हमला इसके ऊपर हो रहा है, इसके ऊपर हो रहा है, इसके ऊपर हो रहा है, इसके ऊपर हो रहा है। कौन सा कार्बन सबसे ज्यादा इलेक्ट्रॉन डेफिशिएंट है? नंबर सी, बिकॉज इस वाले का माइनस आई बेस्ट है, यहां पे भी माइनस आई लग रहा है, यहां पे भी माइनस आई लग रहा है लेफ्ट वाले ग्रुप का, यहां पे तो बल्कि प्लस आई लग रहा है। तो बेस्ट कौन सा बन जाएगा? ट्रांजिशन स्टेट कहाँ पे ज्यादा स्टेबलाइज होगी, या सिंपल सा फंडा है Z माइनस कहाँ जल्दी आना चाहेगा, जो चीज ज्यादा इलेक्ट्रॉन डेफिशिएंट होगी, बिकॉज वही माइनस को अट्रैक्ट करेगी अपने प्रति। तो C D B A बन के आ जाएगा, ठीक है। नेक्स्ट नंबर एच, ये तो मेरे हिसाब से बताने की जरूरत ही नहीं है। Minus I minus I plus I, S P is more electronegative, hence वहां पे ज़्यादा अच्छा माइनस आई लग रहा होगा। ठीक है, आइए आपको पहले कुछ पी वाई क्यूज करवा देते हैं, फिर आगे बढ़ते हैं इसमें। ये आपके पास है JEE Main 2014 का क्वेश्चन, ट्राई करिए। In SN2 reactions the correct order of reactivity for the following alkyl halides is, क्या बन के आ जाएगा ये आपसे पूछा गया है। ठीक है, करें फिर, I hope आपने ट्राई कर लिया हो। देख सकते हो इधर हमला हो रहा है, इसके ऊपर हमला हो रहा है, यहाँ पे इसके ऊपर हमला हो रहा है, एंड यहाँ पे इस वाले कार्बन पे हमला हो। अब इससे बताओ, इससे फर्जी क्वेश्चन आपके पास क्या आएगा। तो सबसे ज़्यादा तेज कहाँ पे हो जाएगा, वन डिग्री पे, मतलब इस वाले पे हो जाएगा because least crowding है। एंड अच्छा, कभी भी अगर कंपटीशन हो between crowding and electron deficiency, समझ रहे हैं, इलेक्ट्रॉन डेफिशिएंसी जीतेगा, डेरिवेशन किया आपके सामने क्यों। ओके, तो करेक्ट आंसर यहाँ पे क्या बन जाएगा, यहाँ पे ऑप्शन नंबर बी बन के आ जाएगा। I hope आपने सही किया हो, ठीक है, सही किया तो कॉन्फिडेंस बढ़ना चाहिए। नेक्स्ट नंबर जे ट्राई करिए। The major product of the following reaction is. अब आप बोलोगे यार ये क्वेश्चन तो हम कर चुके हैं, है ना, ये क्वेश्चन हम शायद कर चुके हैं पिछले लेक्चर में, तो इसको मैं वापस डिस्कस नहीं करूंगा, I am sorry, repeat आ गया गलती से, ये कोई दिक्कत नहीं है। ये ट्राई करिए। JEE Advanced 2008 का ये क्वेश्चन है, आपको दिया गया है the major product of the following reaction is P H S minus N A plus D M F dimethyl formamide has been given to you. पूछा गया है कि major प्रोडक्ट क्या बनेगा, समझे फिर क्या होने वाला है। तो आपके पास जो हमला हो जाएगा वो इधर हो जाएगा। कौन सा reaction है, SN2 है, क्यों है, दिख ही रहा है, न्यूक्लियोफाइल है साथ में एप्रोटिक सॉल्वेंट है आपके पास। तो जब हमला होगा तो क्या हो जाएगा, इन्वर्जन हो जाएगा। अगर पहले वो वेज पे था तो बाद में डैश पे होना चाहिए, बस ऑप्शन नंबर ए सही आंसर बन जाएगा। इसी प्रकार क्वेश्चन शायद JEE Main 2021 में भी आया था। नेक्स्ट आगे चलते हैं नंबर एल, हाँ ट्राई करिए उसको। JEE Advanced 2013 का ये क्वेश्चन है। तब पहली बार जो IIT JEE था वो आपके पास JEE Advanced बन के आया था। ठीक है, तो 2013 Advanced का क्वेश्चन है, ढंग से करिए, डिस्कस करें। पहला आंसर बता दूं, ये है, अगर आपने सही किया है वेरी गुड। वंस अगेन कहाँ हमला हो रहा है उनको मार्क कर लेते हैं। इसके ऊपर हो रहा है, इस कार्बन पे हो रहा है, इस कार्बन पे हो रहा है, इस कार्बन पे हो रहा है। इलेक्ट्रॉन डेफिशिएंसी यहाँ पे सबसे ज़्यादा है because बगल में ये वाला ग्रुप आपके पास प्रेजेंट है। ठीक है, उसके बाद आप देख सकते हो one degree, two degree, one degree, अब दोनों वन डिग्री में से भी कैसे देखेंगे, पी वाले में क्राउडिंग कम है, बस तो एस पी आर क्यू। ये क्वेश्चन तब अच्छा बनता, वैसे तो आसान हो गया अब ये, तब अच्छा बनता ना जब वो आपको पी और एस में फंसाने की कोशिश करता, लेकिन वो कोशिश ही नहीं की गई है यहाँ पे, इसलिए डायरेक्टली आपके पास ऑप्शन नंबर बी सही आंसर बन के आ जाएगा। ठीक है, नेक्स्ट नंबर एम वाला ट्राई करिए, क्वेश्चन ध्यान से देखना। आपको बोला गया compare the nucleophilicity order. Question ध्यान से देखिए, कंपेयर द न्यूक्लियोफिलिसिटी ऑर्डर ये बोला गया है। ठीक है, देखें फिर कैसे होना चाहिए। यहाँ पे आपके पास पहले न्यूक्लियोफाइल क्या है वो जज करिए। तो न्यूक्लियोफाइल हमारे पास ये है, यहाँ पे ये वाली लोन पेयर एक न्यूक्लियोफाइल है, यहाँ पे एक ये वाली लोन पेयर हमारे पास न्यूक्लियोफाइल है। तो अगर मैं ध्यान से देखूं तो कौन जल्दी देगा इन तीनों में से, तो सी एच थ्री दिखा रहा है प्लस आई, एन ओ टू दिखा रहा है minus I, and C N भी दिखा रहा है माइनस आई। ये lone pair out of the plane है तो रेजोनेंस में नहीं है, जीओसी में बताया गया। कौन जल्दी दे रहा होगा? ऑब्वियसली ए। अब बात कर ले विटामिन बी एंड सी में, तो बी एंड सी में सी में कम माइनस आई लग रहा होगा ना, ये बन गया। नंबर एन पे आते हैं। नंबर एन में आपके पास ये है लोन पेयर, ये है लोन पेयर, ये है लोन पेयर। ट्राई करिए तो इन तीनों में से न्यूक्लियोफिलिसिटी ऑर्डर क्या होना चाहिए हमसे पूछा। अब देखो ये जल्दी दे पाएगा, ये बिल्कुल नहीं दे पाएगा। क्यों? बिकॉज ये जो लोन बेसिसिटी वाला पॉइंट याद करिए, ये आपके पास रेजोनेंस में भी है और एरोमेटिसिटी में भी इन्वॉल्व है, तो बाहर तो कभी दे ही नहीं पाएगा, एंड ये वाला भी बाहर दे पाएगा। sp3, sp2, इसलिए आपके पास ये जीत जाएगा। तो सी ए बी। अब इस क्वेश्चन को करने के बाद डाउट आना चाहिए। क्या डाउट आना चाहिए जो हर बच्चे को आता है, दैट इज कि भाई न्यूक्लियोफिलिसिटी और बेसिसिटी तो एग्जैक्टली सेम है, आर एंड आउट, ये तो दोनों एग्जैक्टली सेम है, तो दोनों में अंतर क्या है? देखो अगर मैं बात करूं बिल्कुल सिंपल लैंग्वेज में बता रहा हूं मैं, ठीक है, बिल्कुल कोई हाई फाई इन्वॉल्वमेंट नहीं कर रहा हूं। बेसिसिटी, न्यूक्लियोफिलिसिटी बहुत सारे केसेस में अप्रॉक्सीमेटली सेम ही बन जाता है, लेकिन जब मैं आपको one two versus one four addition बताऊंगा ना तब आपको और अच्छी तरह समझ आएगा, इसलिए अभी मैं बिल्कुल एक बेसिक सा कंपैरिजन करके बता रहा हूँ। फॉर एग्जाम्पल एक स्टूडेंट है, लेट मी से स्टूडेंट ए, एक है स्टूडेंट बी। बिल्कुल ध्यान से सुनना। स्टूडेंट ए जो है वो 30 मिनट में 30 रोटी खाता है फॉर एग्जाम्पल, ठीक है। एक स्टूडेंट है वो 30 मिनट में 30 रोटी खाता है, फिर निपट जाता है, बोलता हो गया। एक स्टूडेंट बी है वो फॉर एग्जाम्पल 3 घंटे में, मतलब 180 मिनट में 60 रोटी खा रहा है।
अब थोड़ा बहुत फंडा आपको समझ आ रहा होगा क्या होने वाला, ठीक है। तो ये जो बंदा है, ये जो पर्सन है नंबर ए, वो किस चीज़ में अच्छा है? वो स्प्रिंट में अच्छा है, मतलब 100 मीटर रेस, उस प्रकार की रेस। वेयर एज ये मैराथन में अच्छा है, लंबे समय का बंदा है। बस यही डिफरेंस है बिटवीन बेसिसिटी एंड न्यूक्लियोफिलिसिटी। कौन जल्दी काम कर रहा है वो है न्यूक्लियोफिलिसिटी, लेकिन कौन ज्यादा होल्ड कर रहा है, अरे कौन ज्यादा होल्ड कर रहा है वो हमारे पास है बेसिसिटी। तो ये जो पर्सन है वो अच्छा बेस है because ज्यादा रोटी होल्ड कर रहा है, ज्यादा H plus hold कर रहा है। वेयर एज ये जो पर्सन है ये वाला, वो अच्छा न्यूक्लियोफाइल है। आ रहा है समझ? ये बेसिक सा डिफरेंस है दोनों के बीच में। अगर मैं बिल्कुल बेसिक लैंग्वेज में समझाना चाहूँ और डिटेल में जब मैं वन टू वर्सेस वन फोर पढ़ाऊंगा तब आपको समझ आएगा ये एक्चुअली एक थर्मोडायनेमिक इफेक्ट है, ये एक्चुअली एक काइनेटिक इफेक्ट है, वो हम तब देखेंगे, ठीक है। तो बेसिक reaction, बेसिक चीज आपको क्लियर होगी, ये है। तो न्यूक्लियोफिलिसिटी में हमें स्टेबिलिटी एक्सेट्रा से कोई मतलब नहीं है, बल्कि जितना अनस्टेबल उतना बेहतर, because वो जल्दी रिएक्ट करेगा। लेकिन बेसिसिटी में हमें स्टेबिलिटी एक्सेट्रा से मतलब रहता है, जैसे कि हमने देख के भी रखा है जब हमने जीओसी पढ़ा था डिटेल के अंदर। तो ये वाला पार्ट मेरे हिसाब से अब ए टू जेड सभी को क्लियर्ड है, ठीक है। बेसिक सा डिफरेंस है दोनों के बीच में। ओके, आगे चलें फिर नेक्स्ट के ऊपर, नंबर ओ। अब देखो ये जो क्वेश्चन है इसमें आपको थोड़ा बहुत डिफरेंस समझ आएगा S N one S N two को हम कैसे जज करें रिएजेंट के बेसिस पे। तो अगर मैं ध्यान से देखूं तो मुझे समझ आएगा कि जो ऊपर वाला reaction है वहां पे एक पोलार प्रोटिक सॉल्वेंट है, टेम्परेचर नहीं लिखा है, तो रूम टेम्परेचर मतलब S N one, O H minus nucleophile in the presence of aprotic solvent, ये है SN2। आज हम हेडिंग डाल के भी कंपैरिजन करेंगे कि S N one versus S N two, ठीक है। तो SN1 हो जाएगा तो वहां पे क्या बनेगा, कार्बोकैटायन बन जाएगा। कार्बोकैटायन में क्या हो जाएगा, रेजोनेंस हो जाएगा। तो दो प्रकार के कार्बोकैटायंस पॉसिबल थे, मतलब नेट में तो दो नहीं एक ही बनता है जो हाइब्रिड होता है, लेकिन ऐसे रेजोनेंस स्ट्रक्चर्स में दो हैं। तो फिर जब वाटर आया, हमला किया, माइनस एच प्लस, मतलब जो H plus and X minus लगे साथ में, तो एक पॉसिबिलिटी ये है इस एल्कोहल की, एंड साथ में जो दूसरी पॉसिबिलिटी है वो है ये। तो दो एल्कोहल्स पॉसिबल थी, लेकिन दूसरे वाले में क्या हो जाएगा, सिंपल सा इन्वर्जन हो जाएगा। यहाँ पे कोई कंसेप्ट नहीं है उसका because हमारे पास कायरलिटी ही नहीं है। तो यहाँ पे बस एक सिंपल प्रोडक्ट, सिंगल प्रोडक्ट बन के आ जाएगा। समझ आ गया? तो ये एक छोटू सा जो डिफरेंस है SN1 एवं SN2 के बीच में, वो आपको इस क्वेश्चन के द्वारा बताने की कोशिश की गई है। क्लियर? आगे चलते हैं। I hope लिख ले, लिख लीजिए पहले पॉज करके।
नंबर पी पे आइए। नंबर पी सेम क्वेश्चन है, SN2 का रेट आपको कंपेयर करने का है इस क्वेश्चन के अंदर। अब देखिए, इस कार्बन के ऊपर हमला होना कभी प्रेफरेबल होगा? मैंने आपको आज Advanced के भी questions करवा दिए, ठीक है, सही है ना, आसान लग रहा है ना पूरा टॉपिक। ओके, तो यहाँ पे ये जो बॉन्ड इसको तोड़ना मुश्किल है, क्यों? पार्शियल डबल बॉन्ड, तो उसी के टाइम से बता रहा। यहाँ पे हमला इस कार्बन पे होगा, इस कार्बन पे होगा, इस कार्बन पे होगा। तो सबसे ज्यादा जल्दी हमला होना कहाँ पे आसान है, समझ आ रहा है? ये ग्रुप लगा रहा है माइनस आई, तो बेस्ट तो बन जाएगा बी। अच्छा, यहाँ पे प्लस आई लग रहा है, यहाँ पे प्लस आई लग रहा है, ये तो समझ आना चाहिए। वर्स्ट बन के आ जाएगा ए। यहाँ तक क्लियर है ना क्यों हो रहा है? अब अगर मैं कंपेयर करूं बिटवीन सी एंड डी तो क्या हो रहा होगा? आपको दिख रहा है कि जो सी वाला पार्ट है वहां पे कितनी भयंकर क्राउडिंग है। देखो ना, अगर इसमें हमला कराना है, ऐसे देखो इतना बड़ा ग्रुप बैठा हुआ है एंड यहाँ पे कोई इतनी बड़ी क्राउडिंग नहीं है, ठीक है। लेकिन मैंने आपको क्या बताया है कि जब भी क्राउडिंग वर्सेस इलेक्ट्रॉन डेफिशिएंसी में अगर कभी कंपटीशन हो, कौन जीतेगा? इलेक्ट्रॉन डेफिशिएंसी वाला जीतेगा, because वो ट्रांजिशन स्टेट से पहले भी आ रहा होता है। Z माइनस उधर हमला करेगा जो ज़्यादा इलेक्ट्रॉन डेफिशिएंट होता है। तो यहाँ पे प्लस आई है, मैंने जानबूझ के आपको दोनों बता दिया ताकि जिसको भी पहले कंफ्यूजन हो रही थी अब क्लियर हो गया होगा। यहाँ पे एक जगह से प्लस आई है, यहाँ पे दो जगह से प्लस आई है, तो कौन ज्यादा इलेक्ट्रॉन डेफिशिएंट बन रहा है relatively? Okay, next number Q पे चलते हैं। नंबर क्यू पे जो भी क्वेश्चन आप class में गलत करो स्टार मार्क करो फ्यूचर के पॉइंट ऑफ व्यू से, आप बाद में मुझे थैंक यू बोलोगे। ओके, ये जो कार्बन है ये हमारे पास हमला करेगा, इधर हमला होगा, इधर हमला होगा, इधर हमला होगा। बेस्ट कौन सा बन जाएगा? अगर आपने सोचा है सी तो गलत है, सी पहले ही लास्ट में चला जाएगा बिकॉज ब्रेट्स रूल हजार बार बता दिया है, वापस नहीं बताएंगे। अब जो कंपटीशन है that was between A and B. अगर आपको लग रहा है कि ये प्लस एम दिखा रहा है तो वो गलत है ना, बिकॉज रेजोनेंस तो हो ही नहीं रहा। कार्बोकैटायन बन रहा है क्या यहाँ पे? नहीं, पार्शियल बन रहा है। मैं बोलता हूँ पार्शियल एवं फुल में बहुत अंतर होता है, ध्यान से देखा करो। ओके, तो ये एक्चुअली सिर्फ ये एक्चुअली रेजोनेंस में नहीं है, हेंस ये माइनस आई ही दिखा रहा होगा एंड यहाँ पे आपका प्लस आई दिख रहा है, तो बेस्ट बेस्ट इलेक्ट्रॉन डेफिशिएंट कौन सा बन जाएगा? मोस्ट सॉरी बन जाएगा बी। करेक्ट आंसर बन के आ जाएगा बी ए। लिख लीजिए मेरे भाई पॉज करके उस पूरे पेज को।
नेक्स्ट नंबर आर पे चलते हैं। ध्यान से देखिए NaN3 साथ में DMF। DMF क्या था? डाइमिथाइल फॉर्मामाइड। NaN3 क्या है? Na plus, N3 minus. N3 minus क्या है? अजाइड आयन आपको बताया होगा, इनऑर्गेनिक में एयर बैग्स एक्सेट्रा वो सब में भी आता है ये काम। ओके, ये होता है N3 माइनस। तो न्यूक्लियोफाइल है ना, न्यूक्लियोफाइल है ना, तो कहाँ हमला करेगा वो समझते हैं। दो पोजीशंस हैं, कहाँ पे बेटर माइनस आई, कहाँ पे बेटर SN2 होने वाला है, लेफ्ट वाले में हो जाएगा, कम क्राउडिंग है, बेटर लीविंग ग्रुप भी है, दोनों फेवरेबल हैं। तो पीछे से हमला हुआ कि निकल गया, इन्वर्जन हो जाएगा, जो फाइनल प्रोडक्ट हमारे पास बनेगा वो क्या बनेगा, ध्यान से देखना, इन्वर्जन हुआ ना, इन्वर्जन हुआ ना, तो आपके पास ये बन गया। देख लीजिए भाई पॉज करके, मतलब मैंने ये थोड़ा सा गलत बना दिया, इसको कर लेना एक बार ध्यान से देख लेना, गलत बना दिया था। ड्यूटीरियम नीचे है तो वो ऊपर चला जाएगा ना, इन्वर्जन हुआ ना, मैंने गलती से सेम ही पोजीशन पे बना दिया था, अब समझ आ रहा है, तो ये बन के आ जाएगा। Very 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 easy, देख लीजिए पॉज करके। नेक्स्ट वही बोल रहा हूँ, हर जगह आपके पास जीओसी आइसोमेरिज्म ही है, हर जगह आपके पास जीओसी आइसोमेरिज्म ही है। तो अगर आपने जीओसी आइसोमेरिज्म ढंग से करके रखा है तो आपको बाकी सब ऐसा लगेगा कि भाई बार बार रिपीट हो रहा है, बार बार रिपीट हो रहा है, ठीक है। ओके, इसको ट्राई करिए। NaI एसीटोन दिया गया, ये नेम्ड reaction भी है, तो मैं बाद में पढ़ाऊंगा हेलो एल्केन्स हेलो अरीन्स के टाइम पे। पहले क्या होगा वो हम समझने की कोशिश करते हैं, ठीक है। ट्राई करिए इस क्वेश्चन को। NaI एसीटोन। अब अगर मैं ध्यान से देखूं तो न्यूक्लियोफाइल है, जो सॉल्वेंट है वो हमारे पास एप्रोटिक सॉल्वेंट है, रूम टेम्परेचर है, तो SN2 की कंडीशन है, प्रॉपरली SN2 की कंडीशन है। आई माइनस हमला करेगा, ठीक है, लेकिन लीविंग ग्रुप ही नहीं है। हाँ मेरे भाई ब्लफ में फंसा दिया आपको, लीविंग ग्रुप ही नहीं है। OH माइनस कहाँ पे लीविंग ग्रुप होता है, ठीक है, OH minus is not a leaving group, right. अगर सोचो लॉजिकली OH माइनस ही लीविंग ग्रुप होता तो क्या E1 के टाइम पे हम OH को एलिमिनेट नहीं कर रहे होते, हमें क्यों पानी की बनाने की जरूरत पड़ती। दूसरा लॉजिक जो आपको बताता हूं यहाँ तो समझिए, अगर OH माइनस एक अच्छा लीविंग ग्रुप होता ठीक है, उसने लीव कर दिया, OH माइनस बन गया। अब OH माइनस क्या है, न्यूक्लियोफाइल है ना, उसने हमला किया, I माइनस को वापस निकाल देगा वो, बिकॉज I माइनस तो और बेटर लीविंग ग्रुप है। वंस अगेन हम सेम सिचुएशन पे आ जाएंगे। तो यहाँ पे हो रहा है नो reaction. इस ब्लफ में मत फंसा कीजिए। क्या हो रहा है, नो reaction, नो reaction. लिख लीजिए पॉज करके। नेक्स्ट नंबर टी, अब ध्यान से देखना भाई, ध्यान से, ध्यान से, सिंपल क्वेश्चन है। NaI साथ में दिया गया है H2SO4, NaI H2SO4, तो यहाँ पे क्या हो जाएगा, समझ आ रहा है ना, H2SO4 है, तो अब हमारे पास वाटर बनाया जा सकता है H प्लस के साथ इंटरेक्शन करके। तो जो फाइनल प्रोडक्ट है वहां पर रिटेंशन प्लस इन्वर्जन हो जाएगा, मतलब ये बनके आ जाएगा। गलत, गलत, once again expected JEE advance question, ये गलत है। क्यों गलत है वो समझते हैं, बिकॉज मेरे भाई H2SO4 क्या है, H2SO4 is a very good oxidising agent. Organic में आपको भर भर के पढ़ाया जाता है ये। NaI is a very good oxidising agent. तो होता क्या है कि जो I माइनस है H2SO4 की प्रेजेंस में ऑक्सीडाइज हो जाता है I2 के अंदर, जो बताया जाता है ना इलेक्ट्रॉन ट्रांसफर reaction जो होता है। तो I minus in acidic medium oxidizes to I2, and जैसे हमारे पास I2 बन गया, जो हमारा न्यूक्लियोफाइल है, जो हमारा न्यूक्लियोफाइल है मेरे भाई, वो डिस्ट्रॉय हो गया। मतलब कैसे ब्लफ में आपको फंसा रहा क्वेश्चन। और जैसे वो डिस्ट्रॉय हो गया, हेंस यहाँ पे भी हो जाएगा। Expected future question in advance because inorganic plus organic mix हो रहा है। ठीक है, लिख लीजिए पॉज करके, लिख लीजिए पॉज करके। अब ऑब्वियसली डाउट आ रहा होगा, क्या डाउट आ रहा होगा कि क्या ये बाकी हैलोजन्स में नहीं हो सकता? नहीं, नहीं, बिकॉज आई माइनस को ऑक्सीडाइज करना ज़्यादा आसान होता है with respect to Cl minus and Br minus, down the group वाली प्रॉपर्टी, पीरियोडिक प्रॉपर्टीज में आपको बताया होगा ये। तो अगर मैं ये लेता हूँ लाइक NaCl या NaBr, तो जो आप एक्सपेक्ट कर रहे थे पिछले क्वेश्चन में वही होगा, मतलब ये बनेगा सिंपल। उसके बाद आपके पास कटायन बन जाएगा, रूम टेम्परेचर ही है, ठीक है, इसलिए elimination नहीं होगा बिकॉज रूम टेम्परेचर पे मैं ले रहा हूँ। ठीक है, पिछला क्वेश्चन भी रूम टेम्परेचर पे ही था। तो कार्बोकैटायन बन गया, तो ऊपर नीचे से हमला हो सकता है, एक बार इधर से, एक बार इधर से। तो जो आप एक्सपेक्ट कर रहे थे कि रेसमाइजेशन होना चाहिए, वो अब आपके पास हो जाए। आ रहा है मज़ा या नहीं आ रहा है? ठीक है, जब दिमाग खुलता है तब और मज़ा आता है, ये बन जाए। एंड सिमिलरली नीचे वाले में जो आप यहाँ पे करोगे वो बन के आ जाएगा, मतलब रिटेंशन प्लस इन्वर्जन दोनों बन रहे हैं। लिख लीजिए पॉज करके, लिख लीजिए पॉज करके, ठीक है। समझ आ रहा है कैसे इनऑर्गेनिक प्लस organic को मिक्स करके अच्छा क्वेश्चन बनाया गया है। इसमें फिजिकल भी मिक्स कर सकते हैं, ठीक है, जैसे आई माइनस की कुछ क्या बोलते हैं वो एन फैक्टर और वो सब इन्वॉल्व करके, समझ आ रहा है, तो वो और अच्छा क्वेश्चन बन जाएगा फिर। लिख लीजिए। ओके नेक्स्ट आगे चलते हैं। नंबर we, यहाँ पे आपके पास है NaOH, DMF, मतलब प्रॉपर रिएजेंट्स SN2 वाले हैं, लेकिन ये क्या है, Bredt's rule, bridge head carbon, hence यहाँ पे हो जाएगा नो reaction. मैंने कल यही क्वेश्चन आपको SN1 के टाइम पे भी करवाया था, वहां पे भी हमारे पास नो reaction हो जाएगा। आगे समझ, तो ना ही SN1 दे रहा है ना ही SN2 दे रहा है, e1 के टाइम पे मैं बता चुका हूँ। जब कल का लेक्चर आएगा उसमें E2 देखेंगे तब भी सेम चीज़ हो जाएगी, तब भी नहीं होगा, ठीक है। देख लीजिए पॉज करके। नेक्स्ट नंबर W, ध्यान से देखना because दिखने में सिंपल क्वेश्चन है, वैसे है सिंपल अगर आइसोमेरिज्म के पॉइंट ऑफ व्यू से देखें, लेकिन इसके अंदर लोग फंसते हैं। ध्यान से देखना और समझना क्यों, पहले ट्राई करिए एक बार, ट्राई करिए इसको, ठीक है। I hope आपने ट्राई कर लिया हो। अब आप देखिए हो क्या रहा है। पहली बात, अच्छा एक और चीज़, एक ही मोल लिया मैंने, अगर किसी को डाउट हो। हमला कहाँ होना चाहिए, कौन से कार्बन पे होना, तो इस कार्बन पे ही चाहिए, इधर नहीं होगा because ये अच्छा लिविंग ग्रुप नहीं है, iodine is a better leaving group. लेकिन हमला कैसे करें वो हमें समझ नहीं आ रहा, बिकॉज आई तो ऊपर लिखा है, अगर लेफ्ट राइट लिखा होता तो करना आसान रहता। तो क्या यूज़ करेंगे हम, शिफ्टिंग यूज़ करेंगे ना। फॉर एग्जाम्पल मैंने इन दोनों के बीच में एक शिफ्ट करवा दिया, आ रहा है समझ या नहीं आ रहा है। तो जब भी आपको ऐसी सिचुएशन दिखे जहां पे डायरेक्टली हमारे पास ना हो फॉर्मेशन लेफ्ट राइट वाला, तो बस शिफ्टिंग करवा दीजिए। लेकिन शिफ्टिंग भी क्या होनी चाहिए, इवन होनी चाहिए ना। ये अभी एक हुआ, फिर हमने एक और शिफ्ट कराया, बिकॉज अगर आप ऑड कराओगे तो आपको बताया ही है। तो प्लीज अंडरस्टैंड, एक और क्विक रिवीजन, जब शिफ्टिंग करवाते हैं तो सेम ही कार्बन पे होना चाहिए दोनों बार, बिकॉज अगर आप नीचे वाले पे करोगे तब भी वो इन्वर्जन ही काउंट होगा, बिकॉज आपने एक ऊपर एक नीचे तो डबल इन्वर्जन कर दिया ऑन डिफरेंट कार्बन्स।
तो ये आपके पास बन के आ जाएगा। क्लियर है ना क्या हो रहा है? अब आपके पास बन गया, अगर ये कंपाउंड ए है तो मेरे भाई ये वाला भी कंपाउंड ए ही है, एंड फिर इसके ऊपर एस एच माइनस आएगा, हमला कर देगा इधर से, इसको लेके निकल जाएगा। तो अब आपको समझ आ, अब आप बोलोगे भाई फॉर एग्जांपल अगर हमारा आंसर मैच ना करे जो ऑप्शन दिया गया है, जैसे ट्रिग्नोमेट्रिक इक्वेशंस में भी तो होता है ना ये, तो कैसे वेरीफाई करोगे? आर एस नॉमेनक्लेचर से वेरीफाई कर लोगे। फॉर एग्जांपल इस वाले कार्बन की अगर कॉन्फ़िगरेशन आर आ रही है तो जो ऑप्शंस आप देख रहे हो उसमें जो आर वाला होगा तो दोनों का सही करके वो बन के आ जाएगा। ठीक है, तो उस प्रकार से होता है। लिख लीजिए भाई पॉज करके इसको, लिख लीजिए इसको पॉज करके, समझ आ गया होगा मेरे हिसाब से, कुछ भी हाई फाई नहीं। नेक्स्ट नंबर एक्स, आपसे बोला गया है compare the rate of the SN2 reaction, compare the rate of the SN2 reaction. एक ये है, एक ये है। पहली बात तो इसमें लोग इसमें फंस जाते हैं कि हमला किसके ऊपर होगा, मतलब आधे लोग तो वहीं पे निपट जाते हैं। ठीक है, तो ध्यान से देखिए, अगर मैं Z माइनस लेता हूँ तो वो हमला इस कार्बन के ऊपर करेगा, ये लीविंग ग्रुप है, एंड जो Z माइनस अगर मैं इधर हमला करूं ये लीविंग ग्रुप। अब बोलोगे प्रैक्टिकली दोनों में स्टेबिलिटी तो सेम ही है ना, O माइनस बन रहा है, O माइनस बन रहा है, ऐसे ऐसे, लेकिन फिर भी जो रेट बनेगा वो ये बनेगा। अब ऐसा क्यों हो रहा है? यहाँ पे आपको थोड़ा सा फिजिकल यूज करना पड़ेगा। यहाँ पे जो लीविंग ग्रुप है वो सेपरेट हो रहा है हमारे क्वेश्चन से, हमारे रिएक्टेंट से। जब वो सेपरेट हो रहा है तो सिस्टम की एंट्रोपी बढ़ रही है ना, एंड यूनिवर्स क्या चाहता है, एंट्रोपी हमेशा बढ़े, delta S should be greater than zero. यहाँ पे क्या हो रहा है, सिस्टम में जो लीविंग ग्रुप है वो सिस्टम के अंदर ही रह रहा है, मतलब वो हट नहीं रहा है, बस वो कार्बन से लीव कर रहा है। आ रहा है समझ? इसलिए ए वाला बी से बेटर बनेगा, although both have the same stability. अगर मैं जीओसी के पॉइंट ऑफ व्यू से देखूं, है इंटरेस्टिंग, है इंटरेस्टिंग, है इंपॉर्टेंट। आगे चलते हैं, नंबर वाई ट्राई करिए, ये थोड़ा सा आपके पास इनऑर्गेनिक वाला क्वेश्चन है। नंबर वाई एंड जेड, आपसे बोला गया है compare the nucleophilicity order for the two compounds that have been given on your screen. तो क्या होना चाहिए, करें फिर solve. H two O, H two S, H two S E. अब अगर मैं ध्यान से देखूं तो इनऑर्गेनिक के पॉइंट ऑफ व्यू से क्या मैटर करता है, down the group, down the group size matter करता है।
बिकॉज साइज बढ़ जाता है। ऑक्सीजन, सल्फर एंड सेलेनियम में सेलेनियम का साइज सबसे बड़ा है, इसलिए जैसे फॉर एग्जांपल अगर मैं एसिडिटी के भी कंपैरिजन करूं तो एसिडिटी का कंपैरिजन होता है, वहां पे भी हमारे पास आंसर बन जाता है सी बी ए। वहां पे आंसर क्यों सी बी ए बनता है? बिकॉज बड़ा साइज है तो वो इलेक्ट्रॉन डेंसिटी को विदाउट रिपल्शन रख सकता है अपने ऊपर। ठीक है, ट्राई करना है इसको। जेड वाला मैं आपको करके दिखा देता हूँ, ठीक है, बिकॉज वाई वाला आपको पढ़ाते भी हैं उसकी फैमिली में oxygen. S minus two S minus H two S, कौन सा बेटर न्यूक्लियोफाइल होगा? ये बन जाएगा ना। समझ आ रहा है क्यों? बिकॉज माइनस टू है तो ज़्यादा इलेक्ट्रॉन रिच है, माइनस है तो और कम, एंड जब न्यूट्रल है तब तो और कम इलेक्ट्रॉन रिच वो बन के आ जाएगा। सिमिलरली इलेक्ट्रोफिलिसिटी में हम प्लस चार्ज से उसको देखते हैं। आई होप समझ आ रहा हो क्या हो रहा है। देख लीजिए पॉज करके, इनऑर्गेनिक का सिंपल सा क्वेश्चन है ये। नेक्स्ट नंबर जेड वन, आपसे बोला गया compare the nucleophilicity of the three nitrogens, nucleophilicity of the three nitrogen. Okay, try कर लिया। करेक्ट आंसर क्या है? अगर आपने ये सोचा है तो करेक्ट आंसर है। पहली बात, बी एंड सी में तो क्वेश्चन होना नहीं चाहिए आपको। बी एंड सी में सी में क्राउडिंग देखो कितनी ज़्यादा है। जब इतनी ज़्यादा क्राउडिंग हो रही होगी तो वो कभी हमला ही नहीं कर पाएगा ढंग से। अब ए एंड बी में क्या हो रहा है, ये वाला तो मेरे हिसाब से आपको बताने की जरूरत नहीं है। जलेबी इफेक्ट याद है ना, बेसिसिटी में भी आपको बताया था, वैसे मैंने पकड़ के रखा है तो जल्दी निकलेगा वो। तो आपके पास ए बेस्ट बन जाएगा between B and C, B is better because वहाँ पे कम क्राउडिंग है तो वो जल्दी घुस पाएगा आपके पास रिएक्टेंट के ऊपर। देख लीजिए पॉज करके, सेम रिपीटेटिव बातें हैं। जेड टू ट्राई करिए एंड फिर जेड थ्री करवा के आपको नई थ्योरी बताते हैं। ओके, क्या फंडा यूज होगा? Correct answer A A B C क्यों बनेगा? क्राउडिंग, ए वाला जल्दी घुसेगा ऐसे। लिख लीजिए पॉज करके। अब ये क्वेश्चन नहीं है, ये काइंड ऑफ एक समरी है, मतलब रफ में एक समरी मैं आपको बताना चाह रहा हूँ, जहां पे अगर आप ध्यान से देखो तो आपको समझ आएगा। अगर मैं बात करता हूँ C N D M F, तो कौन सा reaction है ये? एस एन टू है या नहीं है? बिकॉज न्यूक्लियोफाइल है साथ में aprotic solvent. Concentrated H two S O four and heat क्या होता है? One elimination mechanism. PPS polar protic solvent, room temperature क्या हो जाएगा? एस एन वन, लिटरली पिछले लेक्चर में देखा है, ये वाला हम अगले लेक्चर में देखेंगे, अभी तक बताया नहीं है। ये हो जाएगा E two reaction mechanism, E two reaction mechanism.
ठीक है, समझ आ रहा है या नहीं आ रहा है? अब जो पिछला लेक्चर था वहां पे मैंने आपको बोला था, मतलब लास्ट लेक्चर में sn1 में मैंने आपको बोला था ना कि दो लाइंस छोड़नी है आपको, मतलब दो पॉइंट्स के लिए, वो मैं पॉइंट्स अब आपको लिखवाना चाह रहा हूँ। ये जो लाइन छुड़वाई थी वहां पे, तो वहां पे आपको ये ऐड करना है। देखिए number one point, partial racemization, partial racemization takes place, takes place. आपको समझ आ रहा है कि पार्शियल रेसमाइजेशन क्यों हो रहा है? Why not full racemization during SN1? Because वहां पे तो भाई आर एंड एस इक्वली बनना चाहिए। बिकॉज लॉजिकली होता क्या है वो लिखिए, सेकंड पॉइंट लिखिए इसमें, मतलब जो one एंड टू जो दो पॉइंट छुड़वाए थे, स्लाइटली इन्वर्टेड। अब आपको समझ आ गया होगा आज के लेक्चर से ऐसा क्यों। Slighted, slightly inverted products, slightly inverted products dominates over retention. अब समझ आ रहा है पार्शियल क्यों हो रहा है? बिकॉज जैसे आज आपको पूरे लेक्चर में बताया गया, इन्वर्जन के टाइम पे कम क्राउडिंग होती है, तो सिंस इन्वर्जन major बनता है, स्लाइटली major बनता है sn1 के टाइम पे, इसीलिए वो डोमिनेट करता है। लिख देता हूँ एक बार sn1, इसलिए वो डोमिनेट करता है रिटेंशन के ऊपर, रिटेंशन के ऊपर। समझ आ रहा है ना? जैसे फॉर एग्जांपल अगर इन्वर्टेड एंड रिटेंशन बन रहा है तो इन्वर्टेड लाइक 51 रहेगा, रिटेंशन 49 रहेगा, लाइक उस प्रकार का रेशियो रहता है। रेसमाइजेशन को टेंड करता है लेकिन एग्जैक्ट रेसमाइजेशन नहीं होता, इसलिए हम लोग पार्शियल बोलते हैं, बिकॉज इन्वर्टेड वाला थोड़ा सा डोमिनेट करता है रिटेंशन वाले के ऊपर। ठीक है, नेक्स्ट लिखिए heading, SN2 versus SN1 reaction, one of the most confuse जो रहते हैं लोग, तब तो सिंपल लगना चाहिए। अब इसको हम एक जगह लिखवा रहे हैं ताकि आपके पास एक प्रॉपर तरीके से समरी भी हो जाए इसके अंदर। ठीक है, ओके, तो जो मोस्ट ऑब्वियस चीज है इसके अंदर, जो नंबर one पॉइंट जो था सॉल्वेंट, तो लिखिए SN2 reaction uses a polar aprotic solvent, polar aprotic solvent, example DMF, DMSO, acetone, etc. Whereas SN1 reaction uses a polar protic solvent. इसके एग्जाम्पल्स क्या थे? Water, ammonia, alcohol, acid, ठीक है, तो वेरी ऑब्वियस डिफरेंस तो ये था कि सॉल्वेंट के बेसिस पे हम लोगों ने डिफरेंस कर लिया। सेकेंड पॉइंट, न्यू पॉइंट है, अब अब लिखना मत, पहले समझ लो। अगर हम लोग एक थ्री डिग्री एल्काइल हैलाइड लेते हैं, अब थ्री डिग्री एल्काइल हैलाइड क्या है? भयंकर क्राउडिंग है, भयंकर क्राउडिंग। तो पहले मैं sn1 के पॉइंट ऑफ व्यू से बात करता हूं। sn1 के टाइम पे ये कार्बोकैटायन बनेगा, क्या ये स्टेबल कार्बोकैटायन है या अनस्टेबल है? भयंकर स्टेबल कार्बोकैटायन है। तो हेंस यहां पे आपके पास सिंस एक स्टेबल कार्बोकैटायन बन रहा है तो sn1 तो बहुत आराम से हो जाएगा। आ रहा है समझ या नहीं आ रहा है? तो sn1 बहुत आराम से होगा बिकॉज भयंकर स्टेबल कार्बोकैटायन है। लेकिन अगर मैं SN2 reaction करवाना चाहता हूं तो वहां पे क्या होगा? वहां पे SN2 होगा ही नहीं, प्रिफर्ड होगा ही नहीं। क्यों? Because very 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 high crowding है। जो हमारा पहले ही क्वेश्चन आपको कराया ना स्टार्टिंग स्टार्टिंग में, उसमें से एक क्वेश्चन है ना ये, यहाँ पे SN2 प्रेफर ही नहीं होता है बिकॉज भयंकर क्राउडिंग रहती है। सिंस हाई क्राउडिंग रहेगी, इंटरन्यूक्लियर एक्सिस वाला logic and minus minus repulsion etcetera हो जाएगा, हेंस ये प्रेफरेबल नहीं होगा। देख लीजिए पॉज करके इस पेज को पहले। नेक्स्ट थर्ड पॉइंट के ऊपर आते हैं। ऑब्वियसली सिंस थ्री डिग्री के बारे में बात हो रही है तो मैं लेना चाह रहा हूं ऑर्डिनरी one डिग्री एल्काइल हैलाइड। अच्छा, ऑर्डिनरी बोलने का मतलब क्या है कि वहां पे कोई रेजोनेंस एक्सेट्रा नहीं है, मतलब normal one degree. Normal one degree मतलब जैसे ये C H three C L, C H three C H two C L, ये सब जो चुन्नू मुन्नू से होते हैं, इसका जो जो होमोलॉग्स होते हैं वो। तो अगर मैं इसको कंसीडर करता हूँ तो लॉजिकली एक चीज़ समझो, अगर मेरे पास ये है तो क्या मैं यहाँ पे sn1 करवाना चाहूँगा या मैं SN2 reaction प्रेफर करूंगा? तो जो दिमाग लगा, क्या जो हमारा कार्बोकैटायन बनेगा वो स्टेबल बनेगा या वो अनस्टेबल बनेगा? कार्बोकैटायन तो अनस्टेबल बनेगा बिकॉज लिटरली ये बन रहा है। तो SN2 में अब जो है क्राउडिंग कम है ना one डिग्री में, इसलिए SN2 प्रेफर्ड रहेगा वेर एज sn1 प्रेफर्ड नहीं रहेगा। समझ आ रहा है? तो अगर हम one डिग्री एल्काइल हैलाइड्स लेते हैं तो वहां पे SN2 प्रेफर्ड रहता है एंड sn1 प्रेफर्ड नहीं रहता। आगे समझ या नहीं आया? क्यों? बिकॉज जो कार्बोकैटायन है वो हमारे पास स्टेबल नहीं बन रहा। वेरी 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 इजी। तो अब यहाँ पे SN2 प्रेफर्ड रहेगा इंस्टेड ऑफ sn1। अब अगर मैं बात करता हूँ जो ऑर्डिनरी one डिग्री एल्काइल हैलाइड्स नहीं है, जैसे फॉर एग्जांपल, इसको लिखना मत, एक बार समझ लो। फॉर एग्जांपल ये जो मॉलिक्यूल है ये एक one डिग्री एल्किल हैलाइड है, बिल्कुल है, मैंने ले लिया बेंजाइल क्लोराइड। ये क्या वन डिग्री है या नहीं है? बिल्कुल वन डिग्री हमारे पास है। फॉर एग्जाम्पल इस प्रकार का हमने देखा भी था आज एक, जहाँ पे ऑक्सीजन लिया था, ये क्या ये वन डिग्री है या नहीं है? बिल्कुल है। एंड सिमिलरली डांसिंग रेजोनेंस वाला भी होता है, लेकिन सिंस वो सिलेबस में नहीं है तो मैं नहीं लेना चाह रहा हूँ, एक्सेट्रा लगा दिया। तो अब कौन सा reaction प्रेफर्ड होगा? क्या SN1 प्रेफर्ड रहना चाहिए SN2? पहले सोचते हैं SN1 के बारे में, तो जज करना सीखो। SN1, क्या SN1 प्रेफर्ड होगा? बिल्कुल, because carbocation stable बन रहा है। आगे समझ। क्या SN2 प्रेफर्ड होगा इसके अंदर? यस, ये भी प्रेफर्ड होगा। क्यों? Because जिस कार्बन के ऊपर हमला हो रहा है, मतलब ये वाला कार्बन, वहां पे आप देख सकते हो ये जो बगल वाला ग्रुप है वो लगा रहा है माइनस आई, माइनस आई, तो वो तो खींच रहा है, इसलिए SN2 भी प्रेफर्ड होगा। क्या ये सेम चीज हम इसके लिए भी बोल सकते हैं? बिल्कुल बोल सकते हैं। यहाँ पे SN1 हो जाएगा, क्यों? Because carbocation भयंकर स्टेबल है। क्या SN2 भी हो जाएगा? बिल्कुल, because जो कार्बोकैटायन है उसके ऊपर लग रहा है माइनस आई। यहाँ पे भी देख सकते हो जो कार्बोकैटायन बनेगा इस वाले कार्बन के ऊपर, उसके ऊपर प्लस एम लग रहा है, SN1 भी प्रेफर्ड है एंड SN2 भी प्रेफर्ड है, because at the end of the day minus I भी लगा रहा है जब रेजोनेंस में आ रहा है, मजा नहीं आ रहा है। जो फोर्थ पॉइंट है वहां पे आपके पास SN1 भी प्रेफर्ड है एंड SN2 भी प्रेफर्ड है। जो थर्ड पॉइंट था वहां पे आपके पास SN2 प्रेफर्ड था, SN1 नहीं था। जो सेकंड पॉइंट था वहां पे आपके पास SN1 प्रेफर्ड था, SN2 नहीं था। एंड फर्स्ट तो जो आपके पास एक डिफरेंस बन के आता है वो बताया। देखो कितना आसान, कितना क्या बोलते हैं इंपॉर्टेंट सी चीज़ है ये, ठीक है। लिख लीजिए इसको भाई पॉज करके, लिख लीजिए इसको भाई पॉज करके, ठीक है। अब देखो एक जो आखिरी चीज़ है, फिफ्थ पॉइंट, थ्री डिग्री हो गया, वन डिग्री हो गया, but what about two degrees? Two degrees में दोनों हो जाते हैं, वो मैंने आपको क्वेश्चन पे करवाए हैं। बट फॉर एग्जाम्पल अगर मैं ऐसा टू डिग्री लूँ तो ये देखिए, अब तो फील आना चाहिए वो क्वेश्चन को देख के, इतना भयंकर क्राउडेड है तो न्यूक्लियोफाइल घुसेगा कैसे? ये वन डिग्री, लेकिन भयंकर क्राउडेड वन डिग्री, ठीक है। या फॉर एग्जाम्पल ये भी, ये भी भयंकर क्राउडेड है, तो आपको मैंने बताया ना बल्कीनेस का मतलब क्या होता है, स्पेस वाला ग्रुप। तो देख सकते हो इस कार्बन के ऊपर हमला होना चाहिए, देखो कितना भयंकर, इस कार्बन के ऊपर हमला होना चाहिए भयंकर क्राउडेड, इस कार्बन के ऊपर होना चाहिए भयंकर क्राउडेड। तो अगर मैं लेता हूं, अब एक चीज समझना यहाँ पे, तो ऐसा नहीं कि हमेशा one डिग्री ऊपर SN2 होता रहेगा, हमेशा थ्री डिग्री वो सब, ठीक है, जज करना सीखो क्वेश्चन को देख के। तो अगर मैं क्राउडेड one डिग्री या टू डिग्री भी लेता हूँ alkyl halides, not necessarily three degree only, one degree and two degree में भी हो सकता है अगर वो भयंकर क्राउडेड हो, तो वहां पे भी SN2 प्रेफर्ड, वहां पे भी SN2 प्रेफर्ड नहीं होगा। समझ आया या नहीं आया? तो यहाँ पे क्या प्रेफर्ड होगा, sn1 हो जाएगा, बिकॉज कार्बोकैटायन रीअरेंज होकर स्टेबल बन के आ जाता है। ठीक है, लिख लीजिए इसको पॉज करके भाई साहब, लिख लीजिए इसको पॉज करके। और मैंने आपको लास्ट लेक्चर में बोला था कि मैं कुछ और लीविंग ग्रुप्स भी आपको इस लेक्चर में बताऊंगा, तो वो भी लिखवा देते हैं। वैसे मैंने आपको ऑलरेडी बहुत सारे इतने सारे questions करवा दिए, आज ही शायद हम Z one, Z two, Z three तक पहुंच गए थे और कल भी पहुंचे, तो कम से कम बहुत सारे क्वेश्चन साथ में Homework मिला के एटलीस्ट दो सौ questions तो हो गए S one S N two के ही। तो वहीं पे आपकी बहुत ज़्यादा प्रैक्टिस होगी लीविंग ग्रुप्स की। लेकिन मैं कुछ और भी बताना चाहता हूँ लीविंग ग्रुप्स, ठीक है। तो लीविंग ग्रुप्स क्या क्या हो सकते हैं? जो मोस्ट कॉमन है हम देखते हैं C L minus, B R minus, I minus, because ये आपके पास एल्काइल हैलाइड से आते हैं इसलिए ये मोस्ट कॉमन रहते हैं। और क्या क्या हो सकते हैं? O T S very common for olympiads, JEE में इतना कॉमन नहीं है। O T F, O N S, इसका लोड नहीं लेना आपको, मैं बताता हूँ कौन कौन से इंपॉर्टेंट है, एक बार ये लिख लो। O M S, O N S हो गया ना, O N F। स्ट्रक्चर्स एक दो बताऊंगा जो इंपॉर्टेंट है, बाकी जो इंपॉर्टेंट नहीं उनके ऊपर हम फोकस नहीं करेंगे। साथ में आपके पास O B S, या not the software via which I am recording, साथ में एन टू ओ टू, ये तो आपको पता ही बचपन से gases are very good leaving group, मतलब इन्फानाइट लीविंग ग्रुप्स होते हैं पूरे organic में। लेकिन अगर मैं हमारे से देखूं इंपॉर्टेंट वाला जो है वो ये है, कुछ हद तक ये भी है, एंड ओ एन एफ भी मैं आपको बता दूंगा, लेकिन ये सबसे इंपॉर्टेंट है जो हमारे पास लीविंग ग्रुप्स बनते हैं। ये मैंने आपको कुछ एग्जाम्पल दिखाए हैं लीविंग ग्रुप्स के जो आपको दिख सकते हैं जैसे जैसे कॉल करोगे, ठीक है। लिख लीजिए पॉज करके। अब जैसे अगर मैं ओ टी एस की बात करूँ तो स्ट्रक्चर दिखाता हूँ, ये ओ टी एस का स्ट्रक्चर है, ये ओ एन एफ का स्ट्रक्चर है। तो जो ओ टी एस है इसका नाम होता है टोसाइलेट। ओलंपियाड्स में बहुत कॉमन है ये, इवन एम एस वन जब आप सॉल्व करोगे तब आपको दिखेंगे इसके क्वेश्चन।
स्टेबल क्यों है वो आपको दिख ही रहा है, बिकॉज जो O माइनस है वो रेजोनेंस में है भयंकर, इसलिए वो स्टेबल है, सल्फर का माइनस है। अब जो ओ एन एफ है ये होता है नॉनाफ्लेट, नॉनाफ्लेट बिकॉज यहाँ पे नाइन फ्लोरीन्स हैं, ठीक है, पाँच सात नौ, ठीक है। एंड यहाँ पे देख सकते हो रेजोनेंस तो है ही, साथ में कितना भयंकर, देखो कितना भयंकर माइनस आई भी लग रहा है हर फ्लोरीन का, इसलिए ये हमारे पास very highly stable leaving group बन के आ जाता है, बिकॉज जो माइनस है वो भयंकर स्टेबल है, ठीक है। लिख लीजिए इस वाले को पॉज करके। अब हम चलते हैं हमारे लास्ट पॉइंट के ऊपर, जो फ्यूचर एक्सपेक्टेड क्वेश्चन भी है, ठीक है। इस वाले को बिल्कुल ढंग से करना है बिकॉज इसके ऊपर मैं एक्सपेक्ट कर रहा हूँ, इसमें फिजिकल भी इन्वॉल्व होता है। तो हेडिंग डाल लीजिए मिक्सचर ऑफ सॉल्वेंट्स, हेडिंग डाल लीजिए mixture of solvents, mixture of solvents. Directly मैं क्वेश्चन लेके ही आपको समझाऊंगा, थियोरेटिकल पॉइंट है, लेकिन क्वेश्चन लेके समझाऊंगा तब और आसान लगेगा। हेडिंग डाल लीजिए मिक्सचर ऑफ सॉल्वेंट्स। आज के लिए जो है वो ये रहेगा क्वेश्चन नंबर जेड थ्री, ठीक है। तो क्वेश्चन ट्राई करो, सही आंसर लाने की कोशिश करो, देखते हैं कि आपका सही होता है या नहीं होता। फॉर एग्जाम्पल आपको दिया गया है ये, इसको हम रिएक्ट करवा रहे हैं एक बार एच टू ओ से, सिर्फ एच टू ओ से, तो ए बन रहा है। एक बार हम रिएक्ट करवा रहे हैं O H minus D M S O से, ये तो आप जज कर लोगे ना क्या होगा, ऊपर वाले में एस एन वन होगा, नीचे वाले में एस एन टू होगा, तो ये हाई फाई चीज़ नहीं है। अब मज़ा कब आएगा वो समझते। अगर मैं लेता हूँ ओ एच माइनस, मैंने मिक्स कर दिया अब सब कुछ सॉल्वेंट्स, ध्यान से देख लीजिए, O H minus H two O D M S O, O H minus H two O D M S O, और ऑब्वियसली आई एम कंसिडरिंग कि जो सॉल्वेंट्स हैं वो सेम सेम है, मतलब ये भी एक सॉल्वेंट है, ये भी एक सॉल्वेंट है, तो मैं मान रहा हूँ कि फिफ्टी परसेंट ये सॉल्वेंट है सॉल्वेंट one एंड फिफ्टी परसेंट सॉल्वेंट टू। ये, ये जो नंबर सी वाला क्वेश्चन है वो मैं एक्सपेक्ट कर रहा हूँ फ्यूचर में, वो मैं एक्सपेक्ट कर रहा हूँ फ्यूचर में, ठीक है। सॉल्व करें, अब देखिए ध्यान से, अगर मैं ए वाले की बात करता हूँ तो ए वाले में क्या हो रहा है, एस एन वन reaction हो जाएगा, तो यहाँ पे आपके पास ये बनेगा एंड साथ में ये बनेगा, सॉरी, इसका मतलब क्या है, यहाँ पे आपके पास रिटेंशन भी हो रहा है एंड इन्वर्जन भी हो रहा है। I hope it is clear to everyone, समझ आ रहा है ना? तो मतलब फिफ्टी फिफ्टी, मतलब वैसे पार्शियल होता है लेकिन अप्रोक्सीमेटली हो। बी वाले में इन्वर्जन हो जाएगा, पीछे से हमला करेगा, तो यहाँ पे ये हो जाएगा, तो ये हमारे पास बन के आ जाएगा इन्वर्जन। ये दोनों तो आप कर लोगे। अब सी वाले में क्या होगा वो हम हम समझने की कोशिश करेंगे, ठीक है। तो अब देखना ध्यान से, अगर आप सही करते हो तो बहुत अच्छी बात है, अगर खुद से सही करोगे तो होगा क्या वो समझते हैं। OH minus in the presence of DMSO, तो वहां पे हो जाएगा हमारे पास SN2 reaction, ये बनना चाहिए बस। ये मतलब प्रोडक्ट से मतलब नहीं है, और भी चीजें हैं कि वो पूरा सही होना चाहिए। साथ में अकेला वाटर, तो जब अकेला वाटर होगा तो क्या होगा, तो इन्वर्जन भी होगा, साथ में रिटेंशन भी। इजी अभी तक तो ये होना चाहिए। लेकिन, लेकिन major क्या होगा, माइनर क्या होगा, या दोनों सेम होंगे, वो समझने की कोशिश कर। तो दोनों हमारे पास 50-50 हैं, ये मैंने अज्यूम किया, अगर मैं नहीं करूंगा तो और अच्छा क्वेश्चन बन जाएगा वो, ठीक है, वो भी आप समझ सकते हो। पहले 50-50 वाला तो कर लेते हैं। तो 50-50 होगा, इसका मतलब ये नेट में 50% बनेगा एंड ये नेट में 50% बनेगा, तो ये दोनों मिला के 50% SN2 होगा, वेयर एज 50% SN1 होगा। इसका मतलब ये हो जाएगा 25, ये हो जाएगा 25, ये हो जाएगा 50। तो मैं क्या लिख सकता हूँ, ऐड कर लीजिए नोट्स में, आपको दिख गया वंस अगेन कौन डोमिनेट करने वाला है, इन्वर्जन। देखिए, तो hence we can understand that the inversion product dominates, inversion product dominates over the retention product, over the retention product as it is common between the SN1 and the SN2 reaction, as it is common between the SN1 and the SN2 reaction, and the SN2 reaction. लेकिन खेल और इंटरेस्टिंग कैसे होगा जब ये 50-50 ना हो, फॉर एग्जांपल ये 90 हो जाए, ये 10 हो जाए, समझ आ रहा है? जब ये 90-10 होगा तो ये नेट में 90, ये नेट में 10, तो क्या हो जाएगा 45-45, है ना, और ये टेन, तब भी आपके पास इन्वर्जन ही डोमिनेट करेगा। तो आप कुछ भी कर लो, हमेशा इन्वर्जन ही डोमिनेट करने वाला है, बस जो परसेंटेजेस हैं वो आपके पास चेंज हो जाएंगे। आ रहा है मजा नहीं आ रहा है? तो sn1 के टाइम पे भी इन्वर्जन डोमिनेट कर रहा है, sn2 के टाइम पे भी इन्वर्जन डोमिनेट कर रहा है, मिक्सचर तक में इन्वर्जन डोमिनेट कर रहा है। कुछ भी करा लो जिंदगी में, हमेशा इन्वर्जन प्रोडक्ट ही डोमिनेट करने वाला है। लिख लीजिए भाई इसको पॉज करके, लिख लीजिए भाई पॉज करके, ठीक है। आई होप मजा आया इसमें। ये एक आपके पास मल्टीपल करेक्ट वाला क्वेश्चन आ सकता है। अब देखिए ध्यान से, फिजिकल कैसे हो जाएगा। अगर मैं रेट ऑफ sn1 लिखना चाहूँ, sn1 rate equation, तो वो क्या हो जाएगा, सम लेट मी से के one into R x की पावर one, एंड अगर मैं sn2 की इक्वेशन लिखना चाहूँ तो रेट ऑफ sn2 वो क्या बन के आ जाएगा, जैसे हमने आज ही देखा, वो बन जाएगा सम के two into R x की पावर one इंटू जेड माइनस की पावर one. समझ आ रहा है? तो अब हमारे पास क्या है, ये तो हो गया इंडिविजुअल रिएक्शंस के, sn1 के लिए sn2 के लिए। जब मिक्सचर होगा तब क्या होगा, तो जब मिक्स हम करेंगे दोनों को तब दोनों का कुछ ना कुछ कॉम्बिनेशन होना चाहिए। मतलब जो नेट रेट हो जाएगा, नेट रेट वो क्या हो जाएगा, उसमें sn1 भी हो रहा है, sn2 भी हो रहा है, that is equal to R S N one plus R S N two. Simple physical, physical भी है, सिंपल लॉजिक है। तो K one into R X बनेगा, साथ में K two into R X and Z minus बनेगा। ये हो गया आर नेट। अब वो क्वेश्चन क्या पूछेगा आपसे, वो आपसे पूछ सकता है कि percentage of product from sn1, ये इंटरेस्टिंग है, ठीक है, बिकॉज परसेंटेज हम ऐसे डिटरमाइन करेंगे बाय फिजिकल। वो क्या हो जाएगा, that is equal to R S N one whole upon net rate into hundred. ये होगा या नहीं होगा? यही होगा ना, समझ आता ना सभी को। सिंपल मैथ्स है, परसेंटेज कैसे ढूंढते हैं, दो एप्पल है, तीन बनाना है, तो परसेंटेज एप्पल कितना हो जाएगा उस बास्केट में, टू अपॉन फाइव होगा ना, बिकॉज नेट फ्रूट्स फाइव है, टू प्लस थ्री, वही लिखा मैंने। And percentage product of S N two वो कितना हो जाएगा, R S N two upon R net into hundred. बस लिख लीजिए भाई इसको, लिख लीजिए। सिंपल है ना, सिंपल है, बस ये आपके पास। अब देखो एक चीज़, पहले लिख लीजिए पॉज करके। मैंने जो यहाँ पे सॉल्वेंट्स लिए हैं वो मिसिबल है ना, मिसिबल सॉल्वेंट्स हैं। लेकिन एक और भी तो हो सकता था कि अगर मैं इमिसिबल सॉल्वेंट्स ले लूं, इमिसिबल सॉल्वेंट्स, तो वो हम लोग बाद में देखते हैं जब मैं आपको अमीन्स चैप्टर पढ़ाऊंगा, तब हम इसके ऊपर फोकस, ठीक है। तो वो चीज़ हम लोग तब देखेंगे जब मैं इमिसिबल सॉल्वेंट्स लूंगा अमीन चैप्टर के अंदर। लिख लीजिए इसको पॉज करके, लिख लीजिए इसको पॉज करके। आखिरी क्वेश्चन है, इसका आपका मुझे आंसर कमेंट सेक्शन के अंदर बताना है। Please make sure video like कर देना भाई, मैंने बोला वीडियो लाइक नहीं करोगे वीडियो डालना बंद कर दूंगा मैं, लाइक कर देना। एंड इसका आंसर मुझे कमेंट सेक्शन में बताना कि इनमें से कौन कौन से हमारे पास SN2 देते हैं। टोटल मैंने आपके सामने ग्यारह रिएक्टेंट्स बना के दिए हैं, ठीक है। मिलते हैं नेक्स्ट लेक्चर के अंदर। All the best to everyone, जय हिंद। कमेंट कर देना।